Hello students, very good morning. मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पर स्वागत करती हूँ। तो आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एनिमल किंगडम के बारे में, ठीक है, जिसमें आप उसका एनिमल की क्लासिफिकेशन, वो किस किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, उनके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, उनको किस बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है, ये सारी चीज़ें आज हम आपके साथ बेसिक से धीरे धीरे हर चीज़ को डिस्कस करेंगे। तो क्लास में बने रहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक agriculture and GK application को अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं किया है तो please do install our application in your Android phone via Google Play Store, क्योंकि इस कोर्स में, इस एप्लीकेशन में आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं वेरियस कोर्सेज जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं आपके सारे एग्जाम रिलेटेड प्रिपरेशन के लिए। टेस्ट सीरीजेस प्रोवाइड करी जा रही है, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है, free classes, free quizzes, ICR e notes जो कि हेल्पफुल है both for the graduation students and also for those who are appearing for the jobs. उन दोनों के लिए जो आपके हेल्पफुल आईसीआर ई नोट्स है वो यहाँ अवेलेबल है। आपकी सिलेबस, आपके एग्जाम की जो डिटेल सिलेबस है वो यहाँ अपलोडेड है। न्यू अपडेट्स वो अपलोड किए जाते हैं हर एग्जाम से, अपकमिंग एग्जामिनेशंस और एग्जाम रिलेटेड जितने भी अपडेट्स हैं वो आपको यहाँ पे ऑन टाइम मिल जाएंगी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, यूट्यूब क्लासेस और उसकी नोट्स, ये सारे फीचर्स आपको इस एप्लीकेशन पे अवेलेबल हैं। So please do install agriculture and GK application in your Android phone. Okay, अगर आपने अभी तक agriculture and GK चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our YouTube channel and also press the bell icon, ताकि जब भी हमारे चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल जाए और आप टाइमली ज्वाइन करके ये इंटरैक्टिव सेशन जो है वो ज्वाइन कर सके, क्योंकि जितने भी सेशंस आपके लिए लाए जा रहे हैं एक्सपीरियंस फैकल्टी के द्वारा लाए जा रहे हैं और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाले हैं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और also press the bell icon to stay tuned with the channel. Okay okay, अगर आप FCI AG-3 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो we have a complete course for you, जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है complete notes as per the syllabus, printable e book, one question bank, full length test series, YouTube classes and the notes of that class, quality content for the examination. We assure that we are providing you the content which is more than enough, यानी कि वो वो आपके लिए सफिशिएंट है जिससे आपका एग्जाम क्रैक हो जाए। उससे बाहर आपको कोई भी चीज़ पढ़ने की या कोई भी बुक रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि जहां आप चार बुक्स रेफर करते कहीं ना कहीं अपना समय बर्बाद कर रहे होते हैं। तो we are providing you quality content just in the price of 1500 rupees.
ओनली 1500 की मिनिमल कॉस्ट पे आपकी FCI AG-3 Technical की जो प्रिपरेशन है वो कराई जा रही है। इस कोर्स में अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो इस कोर्स में इनरोल करने की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ पे हमारा पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको फर्दर कोई इंक्वायरी या कोई डाउट होती है तो आप उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और हमारे मैनेजमेंट टीम से बात करके अपने डाउट्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ओके, सो ये थी आपकी इंफॉर्मेशन। और अब स्टार्ट करते हैं आपका जो क्लास है, ठीक है, जिस क्लास के लिए आप क्लास में ज्वाइन हुए हैं उस टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इज Animal Classification, ठीक है। Animal Classification क्या है, पहले तो ये समझ लीजिए कि एनिमल्स कौन कौन से होते हैं, ठीक है। एनिमल किस की कैटेगरी में आप किसको डालते हैं। जब आपने बहुत सारे जो आर एच विटेकर ने 5 किंगडम के क्लासिफिकेशन दिए थे, ठीक है, उसमें आपने प्लांटिया तक मैंने प्लांट क्लासिफिकेशन आपको पढ़ाया है और इसके अब हम आपको Animal Classification को पढ़ा रहे हैं। तो एनिमल के अंदर आते हैं आपके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो कि हेटेरोट्रोफस इन नेचर होते हैं, यानी वो डिपेंडेंट होते हैं दूसरे के ऊपर अपने न्यूट्रिशन के लिए, ठीक है। अब जरा समझ लीजिए कि जो आपका एनिमल किंगडम है उसको आप एनिमिलिया कह रहे होते हैं, ठीक है। जैसे आप प्लांट किंगडम को क्या प्लांटी कहते हैं, ठीक है, उसी तरह एनिमल किंगडम को आप एनिमिलिया कह रहे हैं, ठीक है। Animals are multi cellular eukaryotic organisms, ठीक है, ये मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स है। यूकैरियोटिक का मतलब मैंने आपको पहले भी समझाया था और अभी भी वापस आपको रिकॉल करा दे रही हूँ कि eukaryotic organism have well defined nucleus in them. Okay, आगे बढ़ते हैं। Every animal has its own unique characteristic. सारे एनिमल्स का अपना यूनिक फीचर्स होता है, इसलिए उनको अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई करना पड़ता है, क्योंकि हर एक प्रजाति, हर एक एनिमल के अंदर जितनी भी प्रजातियां हैं उन सब में आपको वेरियस डिफरेंट फीचर्स देखने को मिलेंगे। They obtain energy either by feeding on plants और ऑन अदर एनिमल। और इसी को आप क्या कहते हैं, हेटेरोट्रोफस कहते हैं, कि जो है आप अपने न्यूट्रिशन के लिए या तो आप प्लांट्स को खा रहे हैं या एनिमल्स को खा रहे हैं। The plant, the animals are heterotrophous in nature, और वो हर्बीवोरस भी हो सकते हैं एंड कार्निवोरस भी हो सकते हैं, ओमनीवोरस भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका, ये तीन फीचर्स जो है आपके एनिमल्स के हैं। Classification is very important to study the organism, to give names etcetera. It includes all extinct, endangered and endemic animals, ठीक है। तो जब आप Animal Classification पढ़ते हैं तो एक एनिमल को क्या नाम देना है, उसकी क्या ओरिजिन है, ठीक है, वो या तो वो अभी प्रेजेंट है या फिर एक्सटिंक्ट हो गए, उन सभी एनिमल्स, सभी एनिमल्स के सारे स्पीशीज को आप यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है, उनके सारे फीचर्स को आप यहाँ पे पढ़ेंगे, इसलिए आपका जो क्लासिफिकेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो अब ज़रा बात करते हैं आगे, ठीक है, अब हम स्टार्ट करेंगे क्लासिफिकेशन की। तो पहले तो आप ये समझ लीजिए कि आपके बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है, ठीक है।
वेरियस बेस पे, यानी कि सिर्फ एक कैटेगरी नहीं रखी गई थी आपके एनिमल को क्लासिफाई करने के लिए, क्योंकि जो आपका एनिमल्स है they are very complex structure organism, ठीक है। तो एक बेस पे तो आप उनको क्लासिफाई कर नहीं सकते, ठीक है। तो आपने क्या लिया, वेरियस बेसेस लिए हैं जिनसे, जिस बेस पे आप उनको क्लासिफाई कर रहे हैं। तो पहला तो जो है आपका बॉडी लेवल ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि जो आपकी बॉडी लेवल ऑर्गेनाइजेशन, कि आपकी बॉडीली मेकअप क्या है, वो किस लेवल तक आपकी डेवलप हुई है, उस लेवल पहले एनिमल्स को क्लासीफाई किया। एकदम ऐसे एकदम बेस से स्टार्ट किया गया कि पहले वो देखा जाए कि उनका बॉडी स्ट्रक्चर, कि बॉडी कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो कैसी है। तो सबसे पहले आपका आता है ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो जो आप जानते हैं सेल्स जो होते हैं वो कंबाइन करके क्या टिश्यू फॉर्म करते हैं, and all tissues combine to form organs, okay. तो आपको ये देखना है कि जो आपके ऑर्गन लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है वो किस किस के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो animal tissues comprising of similar capacities are classified into shape, uh, shaped organs, यानी कि जो आपके वेरियस टिश्यूज होते हैं जो सेम फंक्शन करते हैं वो मिलके एक पर्टिकुलर फंक्शनिंग ऑर्गन बनाते हैं, ठीक है। Every organ is definite for particular capacity, for example Platyhelminthes and higher phyla, ठीक है। तो जो आपका organ level of body classification होता है इसमें क्या होता है कि आपका डेफिनेट ऑर्गन्स फॉर्म होते हैं बाय वेरियस टिश्यूज और वो एक पर्टिकुलर फंक्शन कर रहे होते हैं। तो वो एक ऑर्गन, अगर आपका एक ऑर्गन आपकी पूरी बॉडी के लिए रिस्पॉन्सिबल, पूरी बॉडी फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो वो आपका organ level of body organisation होगा। और ये आपको प्लेटीहेलमिन्थेस या उसके हायर फाइला के अंदर, यानी प्लेटीहेलमिन्थेस के बाद के जितने भी फाइलम आप स्टडी करेंगे उसमें आप organ level of body organisation जो है वो देखेंगे, ठीक है। Tissue level of body organisation, यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं आप, animal cells displaying division of exercise among themselves, cell performing the same functions cooperate to form tissues found in Coelenterata. अब देखिए यहाँ पे ऑर्गन की बात हो गई, अब उससे एक कैटेगरी नीचे आते हैं तो उसमें क्या होता है आपका टिश्यू लेवल्स, यानी कि बहुत सारे सेल्स जो है वो आप कंबाइन करके एक टिश्यू फॉर्म कर रहे हैं और वो टिश्यू जो है वो रेस्पॉन्सिबल है किसके, आपके बॉडी फंक्शन के लिए। और ये जो फीचर है यानी कि tissue level of body organisation जो है आपको देखने को मिलेगा किसमें, सिलेंटरेटा के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ऑर्गन फ्रेमवर्क या सिस्टम, यानी organ system level of body organisation. The organ framework level organization are displayed in those organisms where organs define the shape and function framework and each framework with a distinct physiological capacity found in Annelida to Echinodermata to chordates. अब ये देखिए कि टिश्यूज बन गए, टिश्यूज ने एक ऑर्गन फॉर्म कर दी, ठीक है, वो organ level of body organisation, और वेरियस ऑर्गन्स इन कॉम्बिनेशन जब एक आपका एक फंडामेंटल स्ट्रक्चर या एक आपका फ्रेमवर्क तैयार करते हैं, वेरियस ऑर्गन्स जब कंबाइन होकर एक फ्रेमवर्क तैयार करते हैं और उस फ्रेमवर्क से जो आपका बॉडली फंक्शंस जो है वो अगर कंप्लीट हो रहा है तो वो वो बॉडी सिस्टम आपका होता है organ system level of organisation. और ये आपको कहाँ मिलेगा, एनालिडा में मिलेगा, एनेलिडा से एकाइनोडर्मेटा तक और कॉर्डेट्स यानी जिसके अंदर हम हमारे ह्यूम, हम ह्यूमंस फॉल करते हैं उस कैटेगरी तक, उस फाइलम तक जो है आप देखेंगे organ system level of body organisation आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं cellular level of body organisation, ठीक है। Cellular level of body organisation किसके अंदर मिलता है, यानी जिसमें आपका सिंपल एक सेल जो है वो सारे फंक्शंस करने के लिए जो केपेबल है, ठीक है। अगर आप इसकी बात करते हैं, एक ही सेल का वो पूरा ऑर्गेनिज्म बना हुआ है और उस एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर इतनी कैपेसिटी है कि वो एक ही सेल से आपका रेस्पिरेशन भी कर रहा है, फर्टिलाइजेशन भी कर रहा है, एक्सक्रीशन भी कर रहा है, डिवीजन कर रहा है, अपनी जितनी भी सर्वाइवल कैपेसिटी है उसकी एक सेल के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। This organization consist of animal with cell which are formed as free cell lumps found in sponges, ठीक है। स्पॉन्जेस के अंदर आपको मिलेगा। और अगर आप एक बेसिक एग्जांपल लेते हैं अमीबा का, तो अमीबा में भी आप देखेंगे कि cellular level of body organisation यानी कि उसकी एक जो सेल की बॉडी है वही सफिशिएंट है किसके लिए, वेरियस फंक्शंस करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ तक तो बात कर ली थी हमने कि आपका जो सेलुलर यानी कि बॉडी का मेकअप कैसा है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसी है, बॉडी कैसे बनी है, तैयार हुई है, उस बेस पे अब तक आपने क्लासिफिकेशन पढ़ा है, ठीक है। अब अगला क्लासिफिकेशन किस बेस पे था, तो जो अगला क्लासिफिकेशन है वो बेस्ड ऑन सिमेट्री है। सिमेट्री का मतलब कहते हैं कि जितना जितना आपका बॉडी कॉम्प्लेक्स होता जाएगा उसी बेस पे आप उसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। सिमेट्री का मतलब है कि आप एक बॉडी पार्ट को टू हाउस में, टू इक्वल हाउस में आप डिवाइड कर सकते हैं या नहीं, ठीक है। तो यहाँ देखिए, animal can be classified three types of body plane, body plane symmetry. पहला आपका रेडियल सिमेट्री है, दूसरा आपका बायलैटरल सिमेट्री है एंड तीसरा आपका एसिमेट्रिक है। एक छोटी सी बात समझ लीजिए कि जो आपका एसिमेट्रिक या फिर बायलैटरल सिमेट्री या आपका रेडियल सिमेट्री है, ये कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होता है आपके बॉडीली स्ट्रक्चर के ऊपर, जो आपका बॉडीली ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऊपर। आप अगर सेलुलर लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, टिश्यू लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर आपका organ system level body organisation है, इस पे कहीं ना कहीं आपका जो सिमेट्री है वो डिपेंड करता है, ठीक है। जितना कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होगा उतना ही ईजी होगा उसको टू हाउस में डिवाइड करना, ठीक है। तो पहला आप समझते हैं एसिमेट्रिकल, ठीक है, यानी कि जिसकी, जिसको आप किसी भी प्लेन से अगर कट करते हैं तो आपको दो इक्वल हाफ्स यानी दो इक्वल भाग आपको नहीं मिलेंगे, उसको कहते हैं क्या आप एसिमेट्रिकल कहते हैं। Body can not be divided into two equal half, जिसका एग्जांपल है आपका पोरीफेरा। ये आपका सबसे इनिशियल, जब आप एनिमल किंगडम की क्लासिफिकेशन जब मैं आगे आपको पढ़ाऊंगी इस क्लास में, तो सबसे बेसिक जो आएंगे उसके अंदर उसको आप किसी भी प्लेन से अगर कट करते हैं, किसी भी साइड से आप कट करते हैं, तो वो टू इक्वल हाउस में जो है सेपरेट नहीं होता, क्योंकि उसका जो बॉडीली ऑर्गेनाइजेशन है वो एकदम बेसिक है, वेल डिफाइंड नहीं है, ठीक है। रेडियल सिमेट्री की बात करते हैं और symmetry where any plane passing through the centre axis divides the body into two equal halves called the radial symmetry, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर आप उसके सेंटर पे, किस सेंटर पे किसी भी एंगल से, यानी किसी भी जगह से अगर उसके सेंटर पे आप कोई भी तो पाई जाती है टीनोफोरा के अंदर पाई जाती है एंड एकाइनोडर्मेटास के अंदर, यानी एकाइनोडर्म्स के अंदर आपको ये सिमेट्री जो है वो देखने को मिलेगी, ठीक है। आपकी बायलैटरल सिमेट्री क्या होती है? बायलैटरल सिमेट्री में only a single plane divide the body into two equal halves, यानी कि जो बायलैटरल सिमेट्री है वो आप सिर्फ एक प्लेन को जब एक ही दिशा में रखेंगे, सिर्फ एक ही जो आपका प्लेन ऑफ एक्सिस है उससे आपकी बॉडी जो है वो टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड होती है। जैसे हम ह्यूमंस हैं, हमको सिर्फ अगर जो वर्टिकली आप ऐसे डिवाइड करेंगे तभी हम दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होंगे। हॉरिजॉन्टली अगर आप डिवाइड करते तो क्या हम दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होंगे? नहीं। तो इसलिए जो ह्यूमंस होते हैं, जो हायर फाइलम के ऑर्गेनिज्म होते हैं, जिनकी बॉडी स्ट्रक्चर कॉम्प्लेक्स होती है, उसको आप बायलैटरल सिमेट्री यानी कि उसको टू इक्वल हाफ्स में सिर्फ एक प्लेन से कट कर सकते हैं। अब ज़रा यहाँ पे देखिए, आपको आपको जो मैंने समझाया है उसकी यहाँ पे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं आपके। जैसे एसिमेट्रिकल है, ठीक है, पॉलीफेरा मैंने आपको बताया था एसिमेट्रिकल है। इसको आप किसी भी एक्सिस से अगर काट के देखें तो आपको क्या लगता है कि ये क्या आपको टू इक्वल हाफ्स दे पाएगा? नहीं, ये आपको टू इक्वल हाफ्स नहीं देगा। और यहाँ पे देखिए ये जो आपका रेडियल सिमेट्री का एग्जाम्पल है, रेडियल सिमेट्री में आप देखिए अगर आप इसको इस एंगल से काटें तो भी इक्वल हाफ मिलेगा, ऐसे काटें तो भी इक्वल हाफ मिल जाएंगे। मैंने किसी भी प्लेन, यहाँ पे ये, ये आपके प्लेन्स दिखाए हुए हैं, ठीक है, किसी भी प्लेन से अगर आप कट करते हैं, ठीक है, किसी भी प्लेन, यानी कि ये इसका सेंटर है, ये सेंटर है इसका, ये सेंटर है, ठीक है, और इसको आप किसी भी प्लेन से कट करते हैं तो जो आपका है बॉडी है वो दो इक्वल पार्ट्स में जो है वो डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका रेडियल सिमेट्री होगी। आगे बढ़ते हैं, अब आपकी बायलैटरल सिमेट्री की बात करी जाए तो यहाँ पे देखिए बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो आपका काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, है ना, बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पे जो आप एक ही एक्सिस से, यानी एक एक्सिस से ही बॉडी को टू इक्वल हाफ में डिवाइड करते हैं, तो ये अभी क्या हो गई, बायलैटरल सिमेट्री हो गई। और इसके एग्जाम्पल्स जो है वो आपके एनालिडाज हैं, आर्थ्रोपोडाज हैं और मलस्का एक्सेट्रा, यानी कि जो हायर फाइलम है वो सारे किसके अंदर लाइक करते हैं, आपके बायलैटरल सिमेट्री, कि उसके अंदर आपको बायलैटरल सिमेट्री देखने को मिलेगी। Okay, Preeti Gupta good morning, DS Meena good morning, welcome to the class. Hope आप सबको अभी तक सारे पॉइंट्स एकदम क्लियर हुए होंगे।
आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो बेस ऑफ क्लासिफिकेशन है वो क्या है आपका? अगला बेस ऑफ क्लासिफिकेशन जो है वो है आपका diploblastic and triploblastic organisation level. अब डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक क्या होता है? तो ये जो प्लास्टिक या डिप्लोब्लास्टिक या ट्रिप्लोब्लास्टिक, ये आपका जर्म लेयर, यानी कि जो आपकी बॉडीली ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कितने लेयर्स जो है आपके बॉडीली स्ट्रक्चर में प्रेजेंट है। The different kind of और the number of germs layer present in your body defined your bodily organisation, ठीक है। तो आपके जो बॉडीली ऑर्गेनाइजेशन है इस बेस पे जो है आपके एनिमल्स को क्लासीफाई किया गया था कि हर एनिमल में कितने आपके जर्म लेयर्स जो है वो प्रेजेंट है। तो पहला हम देखते हैं क्या लिखा हुआ है, all animals develop their tissue, organs and organ system from the cell that from the embryonic layers. यानी कि जो आपका जितना भी आपके बॉडी के टिश्यूज हैं, ऑर्गन्स हैं, ऑर्गन सिस्टम्स हैं, वो आपके किसी आपके एम्ब्रायोनिक, जब आपका एक एम्ब्रियो है उसी लेवल से आपका जो है डिफरेंट जर्म लेयर से फॉर्म होता है, ठीक है। तो जितने जर्म लेयर आपके बॉडी में प्रेजेंट है उस बेस पे आपके एनिमल्स को आगे क्लासीफाई किया गया। The based on the number of embryonic layers, embryonic layer कह लो या फिर जर्म लेयर कह लो, animals are classified into two, diploblastic and triploblastic animals. यानी कि जो आपके एनिमल्स हैं वो आपके दो टाइप के हैं, डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स। अब हम जरा डिप्लोब्लास्टिक एनिमल के बारे में बात करते हैं। तो जो आपके डिप्लोब्लास्टिक एनिमल है, in diploblastic animal the cell forms by two embryonic layers. तो जो आपके सेल हैं उसके अंदर आपको दो जर्म लेयर देखने को मिलेगी, यानी कि जब आप उसके बॉडी को कट डाउन करेंगे तो आप उसमें देखेंगे कि उसमें दो लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे उसके आउटर फ्रेमवर्क के अंदर, ठीक है। An outer layer that is called ectoderm and the inner layer that's called endoderm. यानी कि दो लेयर आपको देखने को मिलती है। जो बाहरी लेयर होती है उसको आप एक्टोडर्म कहते हैं, जो आपकी अंदर की जो लेयर होती है उसको आप क्या कहते हैं, एंडोडर्म कह रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल फाइलम सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा के अंदर जितने ऑर्गेनिज्म फॉल कर, फॉल करते हैं उसको जब आप कट डाउन करेंगे और उसकी स्टडी करेंगे तो उसके अंदर देखेंगे कि उसमें दो जर्म लेयर आपको देखने को मिल रही है। अंदर वाले जो जर्म लेयर है वो आपकी है एंडोडर्म और बाहरी जो है वो आपकी है एक्टोडर्म, ठीक है। अब ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स की बात करते हैं। तो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स क्या है? In triploblastic animals cells are arranged in three embryonic layers, यानी कि यहाँ पे दो एम्ब्रायोनिक लेयर्स आपको मिल रहे हैं और यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन एम्ब्रायोनिक लेयर्स, यानी कि आपके बॉडी जो है वो तीन लेयर्स में जो है उसका आउटर लेयर है वो तीन लेयर्स में जो है वो डिवाइडेड है, यानी कि तीन जर्म लेयर आपके प्रेजेंट है। तो देखिए वो तीन जर्म लेयर क्या है, ectoderm, endoderm and the middle layer called mesoderm. यहाँ पे देखिए आपके दो लेयर थे, एक बाहरी एक अंदर, और जो आपके ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं वो बाहर, जो बाहर वाला है और जो जो इंटरनल लेयर है इंडोडर्म, उसके बीच में आपको एक लेयर मिलती है जिसको आप कहते हैं मेसोडर्म। तीन लेयर्स आपकी प्रेजेंट होती हैं, ठीक है।
Animals belonging to phylum Platyhelminthes to Chordata have triploblastic organization. Platyhelminthes से लेके कॉर्डेटा तक जब आप एनिमल्स की स्टडी कर रहे हैं और उसके बॉडीली स्ट्रक्चर की जब आप बात कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो देखने को मिलेगा। ओके प्रदीप गुड मॉर्निंग। अब हम बात करते हैं सिलोम के बारे में, यानी कि सिलोम के बेस पे या प्रेजेंस ऑफ सिलोम, या कि आपके बॉडी में सिलोम प्रेजेंट है या नहीं है, इसके बेस पे जो है आपके एनिमल की क्लासिफिकेशन की गई थी। तो यहाँ देखिए तो सिलोम यानी कि देखिए ये क्या है, सिलोम क्या है, ठीक है। सिलोम एक कैविटी यानी खाली जगह है, यानी कि कैविटी यानी कि जो खाली जगह है आपके मेसोडर्म, जब आपके एंडोडर्म, एक्टोडर्म और मेसोडर्म, इन तीनों डर्म जो जर्म लेयर्स है उनके बीच की जो खाली कैविटी है उसको आप क्या कहते हैं, सिलोम कहते हैं, ठीक है। तो अगर आपके एनिमल्स में सिलोम प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है, वो और किस कैसे कैसे आपके सिलोम प्रेजेंट, सिलोम प्रेजेंट है या सिलोम प्रेजेंट है बट एग्जिस्ट नहीं करता या सिलोम प्रेजेंट ही नहीं है, ऐसा जो है आपके तीन जो, अ, क्लासिफिकेशन वो दिए गए थे, ठीक है। Depending on the presence, presence और absence of coelom, animals have been classified into three. आपका सिलोम प्रेजेंट है या एब्सेंट है, इस बेस पे आपकी जो, अ, एनिमल्स को वो तीन कैटेगरी में जो है वो क्लासिफाई किया गया था। अब वो कैटेगरी क्या क्या है, पहले है आपके सिलोमेट्स जिसके अंदर बॉडी यानी कि सिलोम प्रेजेंट है, यानी कि उनकी जो मेसोडर्म है और जो बाकी, अ, जो आपके बाकी डर्मल लेयर्स हैं, एक्टोडर्म है, गट वॉल्स है, बॉडी लेयर है, उसके बीच में आपको कैविटी यानी खाली जगह दिख-, दिखेगी। तो वो जो सिलोम है वो प्रेजेंट होता है सिलोमेट्स के अंदर। एनिम और जिसके अंदर आपके सिलोम प्रेजेंट है उसको आप क्या कहेंगे, सिलोमेट एनिमल्स कहेंगे, ठीक है। Animal belonging to phyla Annelida, Mollusca, Arthropoda, Echinodermata, Hemichordata and Chordatas, यानी element Annelida, Mollusca, Arthropoda, Echinodermata, Hemichordata and Chordata के अंदर जो है आप देखेंगे कि उसके जो बॉडीली जो आपका बॉडी वॉल है, गट वॉल है, यानी कि जो आपका इनर और आउटर लेयर है उसके बीच में आपको एक खाली जगह देखने को मिलेगी और वो आपके इन सारे फाइलम्स में आपको प्रेजेंट होता है और इसीलिए इन सारे फाइलम्स को आप एज अ सिलोमेट कहते हैं, यानी they have the presence of coelom in their body. Okay, अब सूडोसिलोमेट क्या होता है? सूडो का मतलब होता है फॉल्स, ओके, फॉल्स सिलोमेट। तो यहाँ पे क्या है, in pseudocoelomate mesoderms appears as the pouch between the endoderm and ectoderm. This cavity forms is not lined by mesoderm. Examples are Aschelminthes. अब सूडोसिलोमेट का मतलब क्या है कि देखिए सूडोसिलोमेट, अगर आप एशलमेंथिस की बात करते हैं, एशलमेंथिस के अंदर आप ये देखेंगे कि जो आपका एक्टोडर्म है और जो आपका एंडोडर्म है उसके बीच में आपको पाउच जैसा देखने को मिलेगा, ठीक है, पाउच जैसा देखने को मिलेगा। वो पाउच आपकी एक्चुअली सिलोम होती नहीं है, ठीक है, वो जो होता है आपका जो आपका मेसोडर्म है, मेसोडर्म जो होता है, मेसोडर्म जो लेयर होती है वही जो होती है वो एज अ पाउच प्रेजेंट होती है, तो वो एक कैविटी नहीं है, तो वहाँ पे कोई कैविटी, लेकिन वो दिखता है एज अ कैविटी, ठीक है। वो जब आप उसको डाइसेक्ट करेंगे तो वो शो करेगा as a cavity but as a coelom, but it is not the coelom, so it is called as pseudocoelomates. और ये आपको प्रेजेंट होता है किसके अंदर, एशेलमिन्थिस के अंदर, ठीक है। अब बात करते हैं हमारा एसिलोमेट की बात करते हैं कि जिसमें सिलोम प्रेजेंट ही नहीं होता है, coelomes are absent in in acoelomate example. अगर आप प्लेटीहेलमिन्थिस की बात करते हैं, फ्लैट वॉर्म्स की बात करते हैं, तो उसके अंदर जो है आपको सिलोम देखने को नहीं मिलेगा, उसके बॉडी लेवल में आपको कोई कैविटी देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ तक आपका हो गया सिलोम के बेस पे आपका क्लासिफिकेशन। यहाँ देखिए अब जैसे एसिलोमेट है, ठीक है, अब यहाँ देखिए एसिलोमेट के अंदर आप देखेंगे कि कोई कैविटी जो है आपको प्रेजेंट नहीं है, लेकिन जो आपको सूडोसिलोमेट है उसमें देखिए कि पाउच लाइक स्ट्रक्चर जो है आपको प्रेजेंट है, लेकिन मसल लेयर ऑफ, ये देखिए ये आपका जो है वो मेसोडर्मल सेल है और ये जो है आपका एंडोडर्मल सेल है और ये बाहर वाला आपका एक्टोडर्मल सेल है। यहाँ पे आपकी कोई कैविटी प्रेजेंट नहीं, जो आपका मेसोडर्म है वो एज अ पाउच प्रेजेंट होता है, यहाँ पे कोई कैविटी नहीं होती, बट ये शो करता है एज अ कैविटी, दिखता है एज अ कैविटी क्योंकि वो पाउच के फॉर्म में प्रेजेंट है ना, एज अ गोल गोल एकदम गट लाइक स्ट्रक्चर में प्रेजेंट है, दिखता है कि उसके अंदर जो कैविटी प्रेजेंट है, बट कैविटी एक्चुअली में प्रेजेंट होती नहीं है। और सिलोमेट एनिमल्स कैसे हैं, देखिए आपके तीन लेयर हैं, ये रहा आपका एक्टो, एंडो और मीजो, और इसके बीच में आप देखेंगे कि ये जो है कैविटी यानी खाली जगह जो है वो आपको देखने को मिल रही है, और यही खाली जगह जो होती है उसको सिलोम कहते हैं, जो कि प्रेजेंट होता है आपका सारे सिलोमेट एनिमल्स के अंदर, ठीक है। तो ये जो डायग्राम है इससे आप समझ सकते हैं कि सिलोम कैसे कैसे प्रेजेंट होता है बॉडी में, ठीक है। देखिए ये फ्लैट वॉर्म है इसकी प्लेटीहेलमिन्थिस के अंदर, और ये एशेलमिन्थिस है जिसमें आपका राउंड वॉर्म आता है, और बाकी सिलोमेट्स तो आपके हायर ऑर्गेनिज्म जिसमें एनालिडा वगैरह, कॉर्डेटा, हेमिकॉर्डेटा, ये सारे इसके अंदर आते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं segmentation found in animal kingdom, यानी एनिमल किंगडम के अंदर जो सेगमेंट सेगमेंटेशन है वो फाउंड की। अब अब तक तो आपका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन हो गया था, अब हम जो एनिमल के बॉडी स्ट्रक्चर है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। Segmentation is the body frame feature observed in animals in which the body is formed from a series of repeating fragments, यानी कि जो आपके डिफरेंट फ्रेगमेंट्स हैं वो बॉडी में कैसे रिपीट हो रहे हैं उसको आप सेगमेंटेशन कह रहे हैं। It is also known as metamerism, इसको आप मेटामेरिज्म भी कहते हैं, ठीक है। Each body segment is called as metamer, यानी जितने पार्ट्स है, जितने सेगमेंट है, जितने भी आपके पार्ट्स हैं उसको आप क्या कहते हैं, मेटामर्स कह रहे हैं, ठीक है। With evaluation, uh, evolution of Evolution of segmentation, animals were able to perform sophisticated movement and acquire complex body plan. यानी कि जैसे जैसे आपके सेगमेंटेशन में इवैल्यूएशन हुई वैसे वैसे आपके जो एनिमल्स हैं वो जो है वेरियस, यानी कि उनके अंदर मूवमेंट में आपको चेंजेस देखने को मिला। पहले जो आपके जितने भी आपके वॉर्म्स हैं वो क्रॉल करते थे, देन उसके बाद आपके क्रॉलिंग, जो आपकी वॉकिंग हैबिट्स आई, फ्लाइंग हैबिट्स आई, ठीक है। तो ये सारी मूवमेंट्स जो है वो आपको देखने को मिली जब आपकी सेगमेंटेशन के अंदर जो है वो मॉडिफिकेशन यानी कि इवेल्युएशन देखने को मिला। एक्वायर कॉम्प्लेक्स बॉडी प्लान, यानी कि उनकी बॉडी प्लान जो है वो कॉम्प्लेक्स हुई। The functions were divided between different body parts between different parts of the body, ठीक है। तो जो आपके फंक्शंस हैं वो आपके अलग अलग बॉडी पार्ट्स, यानी अलग अलग बॉडी जो है अलग अलग पार्ट में सेगमेंट हुई और हर बॉडी पार्ट जो है वो अलग फंक्शन कर रहा है। जैसे हमारा ब्रेन है वो ब्रेन का डिफरेंट फंक्शन है, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम का डिफरेंट फंक्शन है, एक्सक्रीटरी सिस्टम का डिफरेंट जो है वो फंक्शन है। इसी तरह वेरियस सेगमेंट्स में बॉडी डिवाइड हुई और हर बॉडी पार्ट का आपका डिफरेंट डिफरेंट जो है वो फंक्शन था, ठीक है। अब ज़रा हम बात करते हैं पहला आपका क्या है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन के बारे में। मेटामेरिक सेगमेंटेशन के अंदर आप क्या पढ़ते हैं, it is an internal mesodermal phenomena. Basis the basic segmental division are the body musculature and the coelom. तो यहाँ पे देखिए आपका जो मेसोडर्मल सेल्स, जो मेसोडर्मल लेयर है वो जो है आपका वेरियस बॉडी फीचर्स के अंदर आपका जो छोटे छोटे जो सेगमेंट्स है उसमें डिवाइड हो रहा होता है, ठीक है। In Annelida, Arthropoda and Chordatas there is linear repetition of body parts represent each body system. यानी कि जो आप एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटास के अंदर आप देखेंगे उसके अंदर जो आपके बॉडी पार्ट्स है उनके लीनियर डिवीजन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और वो वेरियस फंक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो है आपका मेटामेरिक सेगमेंटेशन। देखिए जितना भी यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है वो आपके लिए कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपके जो एग्जाम्पल्स हैं, जहाँ पे मैंने आपके एग्जाम्पल्स मेंशन कर रखे हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाले हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो आपके क्वेश्चन में ऐसा पूछ सकता है कि in Annelida which type of segmentation are found, तब आप कंफ्यूज होंगे। इसलिए जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है उस पर थोड़ा कम ध्यान दीजिए और जो आपके एग्जाम्पल्स हैं और जो टॉपिक है उस पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है, देखिए आपका मोटिव क्या है, आपको ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम नहीं देना जिसमें आपको लिखना है, इसको आपको एग्जाम क्रैक करना है, ठीक है। तो अपना बेसिस वो रखिए कि कहाँ से जो है आपके क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं। हर पॉइंट जहाँ से क्वेश्चन अराइज होंगे मैं आपको बताता चलूंगी, ठीक है। उसको बिल्कुल ध्यान में रखेंगे और इस टॉपिक को पढ़ेंगे। ये टॉपिक बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, लेकिन एक बार दिमाग में क्लियर हो गया तो दोबारा इसको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और रही बात एग्जाम्पल्स की, तो उसका तो भैया एक ही ऑप्शन है, बायोलॉजी में एक ही ऑप्शन है कि उसको तो मेमोराइज करना ही पड़ेगा, उसको तो रटना ही पड़ेगा, उसके अलावा वो कोई और चारा है नहीं। कोई ट्रिक, कोई कितने ट्रिक्स आप याद करोगे, आपको कितने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, हिस्ट्री भी पढ़नी है, पॉलिटी पढ़नी है आपको, उसके बाद रीजनिंग पढ़नी है, मैथ्स पढ़नी है, सारे सब्जेक्ट्स में अगर आप ट्रिक चलाते रहे ना तो आप कंफ्यूज हो जाके कौन सा ट्रिक कौन सब्जेक्ट की है, ठीक है। तो एक बेसिक अप्रोच रखिए कि जो चीज़ें आपको याद करनी है, या पढ़ाई को, पढ़ाई ऑलरेडी इतनी कॉम्प्लेक्स हो चुकी है, आपको उसको और कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना है, ठीक है, बिल्कुल ईजिली पढ़ते जाना है। सूडो सेगमेंटेशन और द स्ट्रोबलाइजेशन, दूसरा आपका पहला मेटामेरिक सेगमेंटेशन था और दूसरा आपका सूडो सेगमेंटेशन और स्ट्रोबलाइजेशन, ये आपके टेप वॉर्म के अंदर। In tapeworms, a similar sort of repetition is visible, but here repeated body parts differ from each other and are called proglottids. Proglottids जो होता है, अब जरा यहाँ पे देखिए कि जो आपके टेपवर्म में होता है उसमें जो है आपका रिपीटिशन जो है वो आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जितने बॉडी पार्ट्स रिपीट हो रहे हैं वो सारे बॉडी पार्ट्स जो है वो एक दूसरे से अलग दिख रहे होंगे। जब आपके मेटामेरिक सेगमेंटेशन है उसके अंदर जब आपके बॉडी पार्ट्स रिपीट होते हैं वो सिमिलर दिख रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है वो आपके एक दूसरे से अलग दिख रहे होंगे, ठीक है। तो ये आपके किसके अंदर, टेपवर्म के अंदर प्रेजेंट होगा, इसलिए इसको कहते हैं सूडो सेगमेंटेशन और स्ट्रोबलाइजेशन। सेगमेंटेशन का मतलब ये है कि आपके बॉडी पार्ट्स जो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो और वो पार्ट्स जो है वो सिमिलर, वो सिमिलर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन के हो। लेकिन यहाँ पे जब आपके सूडो सेगमेंटेशन में जब बात करते हैं तो उसके बॉडी पार्ट्स आपके बहुत सारे बॉडी पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, बट वो जो है आपका एक दूसरे से अलग होता है, ठीक है। और इसको ही आप क्या कहते हैं, प्रो प्रोग्लोटिड्स कहते हैं, यानी कि टेपवर्म के अंदर जो आपके सेगमेंटेशन प्रेजेंट है वेरियस सेगमेंट्स को आप क्या कहते हैं, प्रोग्लोटिड्स कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए अर्थवॉर्म में देखिए आपके वेरियस डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आप देख रहे हैं बॉडी पार्ट्स में कैसे सेगमेंट, वेरियस बॉडी सेगमेंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ये सारे जो जितने लाइनिंग्स है ये आपके सारे जो है आपके वेरियस, अ, जो है आपके सेगमेंट जो बॉडी में प्रेजेंट है वो है, ठीक है। आपके हर बॉडी पार्ट्स का एक अलग अलग फंक्शंस है, आपस में कोऑर्डिनेट किया हुआ है, बिल्कुल लाइन से जो है ये आपका जो एक अरेंजमेंट जो है आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इसी को आप सेगमेंटेशन कहते हैं, ठीक है। इसी जो आपका ये जो छोटे छोटे पार्ट्स हैं इसको आप मेटामर्स कहते हैं, ठीक है, मेटामेरिज्म कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब जो होता है आपका बेसिक क्लासिफिकेशन जो है, Tony Kumar welcome to the class. So first is your Animalia, जो आपके एनिमेलिया है उसको आप क्लासीफाई कर रहे हैं। क्लासिफिकेशन के बेसिस को अच्छी तरह समझ लीजिए। अब तक मैंने आपको क्या बताया, आपको बताया सेलुलर लेवल बताया मैंने आपको। सेलुलर लेवल में आपको कौन सा फाइलम आता है, पॉलीफेरा आ रहा है। उसके बाद आपको मैंने आपका tissue level of body structure बताया। Tissue level of body structure के अंदर जब आप बात करते हैं टिश्यू लेवल की, तो उसमें आपको मैंने तीन तरीके बताए। एक एसिलोमेट्स होता है जिसके अंदर सिलोम प्रेजेंट नहीं होता है, सूडोसिलोमेट होते हैं, ठीक है, और सिलोमेट्स होते हैं जिसके अंदर सिलोम्स प्रेजेंट होता है, ठीक है। एसिलोमेट्स के अंदर कौन कौन आ रहा था आपका, सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीस आ रहे थे। सूडोसिलोमेट्स के अंदर आपका आ रहा है नीमाटोडा, नीमाटोडा, और जो आपके सिलोमेट्स हैं जिसके अं-, जिसके अंदर आपका आएगा Annelida, Mollusca, Arthropoda, Echinodermata and Chordatas, ठीक है। अब देखिए ये तो आपके हो गए एक बेसिक क्लासिफिकेशन हो गया। अब आगे देखते हैं कि जो आपके कॉर्डेटास हैं वो आगे चल के दो, दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं। यहाँ तक तो आपके फाइलम थे और अब आपके आते हैं सब फाइलम, ठीक है। अब सब फाइलम की बात करते हैं तो सब फाइलम में आता है आपका यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा, ठीक है। आपके कॉर्डेट्स आगे चल के प्रोटोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा में जो है वो डिवाइड होते हैं। तो उसमें आपका आता है पहले यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा, और आगे चल के जो कॉर्डेट्स है वो वर्टिब्रेट्स के अंदर, यानी कि जिसके पास नोटोकॉर्ड यानी कि वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट है उसको आप वर्टिब्रेटा कहते हैं। और वर्टिब्रेटा के अंदर जो है आपके वेरियस क्लासेस और उनके सब क्लासेस, यानी कि पहले आपका क्या फाइलम था, फिर सब फाइलम, और सब फाइलम के बाद क्या है क्लास आ रही है जिसके अंदर आपका Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia, ये वर्टिब्रेटा के जो है आपके आगे क्लासिफिकेशन है। और पीसेस के अंदर भी यानी कि फिशेस में भी आपको दो टाइप की फिशेस देखने को मिलेंगी, एक है आपकी कॉन्ड्रिक्थिस और एक है ओस्ट्रिक्थिस, यानी कि दो टाइप की फिशेस आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये आपका बेसिक क्लासिफिकेशन स्ट्रक्चर है। आपको देख के लग रहा हो कि इतना कॉम्प्लेक्स है, लेकिन बिल्कुल इजीली हर एक चीज़ को देखिए स्टेप वाइज जब आप पढ़तेंगे पढ़ेंगे, किसी भी चीज़ को लास्ट से स्टार्ट नहीं करना है। अगर मैं आपको स्टार्ट करना शुरू करूँ मैमिलिया के बारे में पढ़ाने के लिए, तो क्या आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएंगी? नहीं। जब भी आपके इतना इतना कॉम्प्लेक्स ह्यूमन बॉडी जब आप बना है, उसका कहीं से तो इवैल्यूएशन स्टार्ट हुआ होगा, तो जो उसका बेसिक इवैल्यूएशन स्टेप है वो आपको देखना है, ठीक है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। अभी कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जैसे कि आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम, ठीक है। हर एनिमल के अंदर वेरियस, देखिए जिस तरह आपकी बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हुई वैसे वैसे आपके ऑर्गन सिस्टम जो है वो डेवलप होना शुरू हुए, ठीक है। वेरियस ऑर्गन सिस्टम के अंदर आपको अलग अलग जो ऑर्गन है वो रिस्पॉन्सिबल थे आपके रेस्पिरेशन के लिए। The mode of external respiration varies greatly from organization organism to organism, यानी कि हर ऑर्गेनिज्म लेके दूसरे ऑर्गेनिज्म तो जो आपके रेस्पिरेशन का जो सिस्टम है वो चेंज हुआ। The basic process of respiration is similar in all living organism, the process of exchange of gas in various animal, different animal. तो रेस्पिरेशन का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि आपको जो है गैसेस एक्सचेंज करना है, उसको ही आप रेस्पिरेशन में स्टडी कर रहे हो। तो ये सारे एनिमल्स के अंदर आपको पाया जाता है, देखा जाता है, ठीक है। वेरियस आपके जो ऑर्गन्स हैं वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन किस में रिस्पॉन्सिबल है?
In unicellular animals such as amoeba, exchange of gases takes place from the, जो आपका अमीबा के अंदर है वो जो उसका सेल सरफेस, जो, जो अमीबा का बॉडी का जो सेल सरफेस है उससे ही जो आपका जो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू ही वो अपना जो है रेस्पिरेशन कर रहा होता है। अगर आप हाइड्रा की बात कर रहे हैं, हाइड्रा में देखेंगे तो वो अपने बॉडी सरफेस से, यानी कि जो बॉडीली उसका सरफेस है उस सरफेस से ही वो जो है अपना जो है गैसेस एक्सचेंज वो कर रहा है। अब ब्रैकियल रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? ब्रैकियल यानी कि जो आपका ब्रीदिंग है, ठीक है, वो गिल्स के वजह से, जब आपके गिल्स के थ्रू होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ब्रीदिंग अक्रॉस द गिल्स यानी कि respiration process which is carried out through gills, उसको आप क्या कहते हैं? उसको कहते हैं आप brachial respiration. Okay, the brachial respiration practised in prawns, cyclops, two crustaceans from the phylum Arthropoda. ठीक है, तो जितने भी आपके फिशेज हैं, ठीक है, आपके प्रॉन्स हैं और कुछ क्रस्टेशियन जो कि आपके आर्थ्रोपोडा के अंदर एक क्लास आती है क्रस्टेशियंस की, उसके कुछ एनिमल्स जो है वो ब्रोंकियल यानी कि वो गिल्स से जो है वो रेस्पायर कर रहे होते हैं। ठीक है, पल्मोनरी रेस्पिरेशन की बात करी जाए तो पल्मोनरी रेस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? It includes breathing movement, exchange of gases in lungs transported by the gas blood and exchange of body, exchange of gas by tissues. ठीक है, pulmonary classification is commonly referred to as breathing. ठीक है, देखिए जो हम हायर एनिमल्स हैं, यानी कि हम लोग, जैसे हम लोग हो गए या फिर एनिमल्स हो गए या आपके जो वेल मॉडिफाइड यानी कि मैमेलिया कैटेगरी में जो आपके आते हैं, कॉर्डेट्स के अंदर, वर्टिब्रेटा के अंदर जो आते हैं, वो जो है वो रेस्पिरेशन कैसे कर रहे हैं? वो रेस्पिरेशन कर रहे हैं with the help of their lungs. उसमें क्या हो रहा है कि लंग्स में जो है आपके बॉडीली जो आपके बॉडी फ्लूइड्स जो आपके ब्लड है उसके अंदर से आपके गैसेस जो है वो एक्सचेंज हो रहे हैं, आपके गैसेस जो है प्यूरिफाई हो रहे हैं, आप इनहेल कर रहे हैं, एक्सहेल कर रहे हैं, इस प्रोसेस को आप ब्रीदिंग कहते हैं। तो जो पल्मोनरी पल्मोनरी रेस्पिरेशन है वो वो कैसे होता है? वाया द लंग्स, यानी कि लंग्स के थ्रू जब आप रेस्पिरेशन कर रहे हैं तो वो होता है आपका pulmonary respiration. Pulmonary circulation is commonly referred to breathing. It is the process of air flowing into lungs during inspiration यानी inhalation and out of the lungs during respiration, इसको आप कहते हैं एक्सहेलेशन, यानी कि जब आप लंग्स से बाहर हवा यानी कि ब्रीद आउट कर रहे हैं उसको आप एक्सहेलेशन कहते हैं, और ब्रीद इन कर रहे हैं तो आप उसको इनहेलेशन कहते हैं। ये सारे प्रोसेस आपको कहाँ पल्मोनरी रेस्पिरेशन के अंदर देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ट्रैकियल सिस्टम, ट्रैकियल सिस्टम यानी कि जो आपका in insect like cockroaches, grasshoppers, transportation of gas and gaseous exchange takes place in a special type of fine tubes called trachea.
ठीक है, इस टर्म को याद रखिएगा कि कौन कौन से आपके एनिमल्स के अंदर जो है ट्रैकिया प्रेजेंट है, विद द ट्रैकियल सिस्टम वो अपना रेस्पिरेशन कर रहे हैं। ठीक है, usually the tracheal system penetrates the cuticle layer with via closable walls called spiracles and end near within the tissues with fine tubes called tracheoles. ठीक है, तो ये जो आपका ट्रैकियल सिस्टम को जब आगे आप पढ़ेंगे, ठीक है, जब आप बेसिकली जब एंटोमोलॉजी के अंदर पढ़ेंगे या एनिमल की जब आप बॉडीली स्ट्रक्चर के अंदर पढ़ेंगे तो आपको जो ट्रैकियल सिस्टम है वो बिल्कुल डिफाइन करके बताया जाएगा। तो यहाँ पर बस आप इतना समझ लीजिए जो आपके वेरियस इंसेक्ट्स हैं, कॉकरोचेस है, हॉप्स को, ग्रास होपर्स हैं और, और भी बहुत सारे इंसेक्ट्स जो है वो ट्रैकियल सिस्टम से जो है आपका रेस्पिरेशन कर रहे होते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको जो आपको जो है एग्जाम्पल्स दिए हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम इन ऑर्गेनिज्म। ठीक है, वेरियस रेस्पिरेटरी सेल मेम्ब्रेन से देखिए, सेल मेम्ब्रेन से कौन आपका रेस्पायर कर रहा है, ये है आपका अमीबा जो सेल मेम्ब्रेन से रेस्पायर कर रहा है। ठीक है, मॉइस्ट स्किन से आपका अर्थवॉर्म जो हो गया वो मॉइस्ट स्किन वगैरह से, और ट्रैकियल सिस्टम से ये आपके इंसेक्ट्स हैं, वेरियस इंसेक्ट जो ट्रैकियल जो ट्रैकियल सिस्टम से आपके रेस्पिरेशन कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए आपके गिल्स से जितने भी आपके फिशेज हैं और आपके अदर काइनोडोमेटर्स वगैरह हैं, वो सारे क्या मोलस्कास वगैरह हैं, वो क्या कर रहे हैं, अपने गिल्स से रेस्पायर कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए, और लंग से जैसे आपके एनिमल्स, जैसे कि एनिमल्स हो गई, बर्ड्स हो गई, वो अपने लंग्स यानी कि उनके अंदर जो है आपकी पल्मोनरी जो आपकी रेस्पिरेशन है वो देखने को मिलती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम एनिमल्स। एनिमल्स के अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा कैसा होता है वो हम आपको बताते हैं। Transport system are crucial to survive. Unicellular organism rely on simple diffusion for transport of nutrients and removal of waste. ठीक है, जो आपका सर्कुलेटरी सिस्टम, सिस्टम होता है, जितने भी बॉडी फ्लूइड्स हैं वो आपके थ्रू आउट द बॉडी आपके सर्कुलेट हो, उसके लिए आपकी सर्कुलेटरी सिस्टम होती है। दो टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम आपको मिलेंगे एनिमल्स के अंदर, एक होता है आपका ओपन और दूसरा है आपका एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम और दूसरा क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। अगर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें, in open circulatory system blood vessel transport all body fluids into the cavity. ठीक है, जो आपका एक जो कॉम्प्लेक्स बॉडी जो सर्कुलेटरी सिस्टम जो प्रेजेंट नहीं होता उसको आप ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम आप कहते हैं। जितना भी आपकी बॉडी के अंदर जितनी भी कैविटी, जितनी भी खाली जगह है, उसमें आपके जो बॉडी फ्लूइड्स जो हैं वो आपके जो है फ्लो कर रहे होंगे, उसको कहते हैं आप open, open circulatory system. When animals move blood inside the cavity moves freely around the body in the direction. देखिए जैसे कि अगर आप एक अर्थवॉर्म लेते हैं, अर्थवॉर्म जैसे मूव कर रहा है, ठीक है, या फिर कोई भी आपके वॉर्म्स हो गए, वो आपके मूव, जैसे उसका मूवमेंट होती है वैसे उनके बॉडी में जो फ्लूइड्स है वो आगे पीछे यानी कि पूरे बॉडी में फ्लो कर रहे होते हैं, क्योंकि उनके पास एक क्लोज पैनल नहीं है जिसके अंदर आपका ब्लड या आपके फ्लूइड्स फ्लो करे, वो खुले यानी कि पूरे बॉडी के अंदर जितनी भी कैविटी, जितनी खाली जगह प्रेजेंट है उस पूरे कैविटी के अंदर जो है आपके बॉडी फ्लूइड जो है वो फ्लो कर रहे हैं विद द, जैसे जैसे बॉडी एनिमल्स जो होते हैं, वॉर्म्स जो होते हैं वो मूव कर रहे थे, जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं उस डायरेक्शन में जो है आपके बॉडी फ्लूइड जो होती है वो आपकी मूव कर रही होती है, ठीक है। ह्यूमंस में ऐसा नहीं है, अगर मैं ऐसा सीधे चलूँ तो इसका मतलब क्या हो गया, हमारा हमारे बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर जो आर्टरीज है, वेन्स है, हमारे अंदर एक कॉम्प्लेक्स बॉडी स्ट्रक्चर या कॉम्प्लेक्स जो आपका सिस्टम या कि क्लोज सर्कुलर सिस्टम प्रेजेंट है वो हमारे बॉडली मूवमेंट से इन्फ्लुएंस नहीं होता है। बट जहाँ पे आप ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं वहाँ पे आपका जो अर्थवॉर्म्स है या फिर आपके एनिमल्स के जो मूवमेंट है उससे इन्फ्लुएंस होता है कि उसके अंदर की जो आपका जो बॉडी फ्लूइड्स है वो कैसा मूव कर रहा है। मोस्ट इनवर्टिब्रेट, मैक्सिमम इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं जैसे कि क्रैब्स हो गए, इंसेक्ट्स हो गए, स्नेल वगैरह हो गए, ठीक है, इन सब में आपको ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा, ठीक है। अब क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं। Close circulatory systems are differed different from open circulatory system because blood vessels never leaves the blood vessel, ठीक है। जो आपका ब्लड है वो कभी भी ब्लड वेसल से बाहर नहीं निकलता। कभी आपने देखा है कि आपके बॉडी में ब्लड जो है वो आर्टरी और वेन्स के अलावा कहीं फ्लो कर रहा है? आपका एक पर्टिकुलर चैनल आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, उसी चैनल यानी उसी ब्लड वेसल के अंदर ही जो है आपका जो ब्लड है वो हमेशा फ्लो करेगा। आपका ब्लड जो है कभी भी आपके ब्लड वेसल्स के बाहर नहीं फ्लो करता है, ठीक है। Instead it is transferred from one blood vessel to another continuously without entering a cavity, ठीक है। आपका जो ब्लड वेसल है उसका जो एक्सचेंज होता है वो कंटिन्यूअसली होते रहता है विदाउट यानी कि बिना एक दूसरे को कंबाइन या बिना मिक्स किए हुए, और बॉडी कैविटी के अंदर भी वो मिक्स नहीं होता, उसका एक चैनल बना है वो उसी चैनल में जो है फ्लो कर रहा होता है। Blood transport in is in single direction, delivering oxygen and nutrients to the cell and removing waste product. Phylum Annelida and vertebrata and Vertebrata has the, जो आपका फाइलम एनालिडा है और जो आपका वर्टिब्रेटा है इसके अंदर आपको क्या क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। और सर्कुलेशन के टाइम पे आपके पूरे बॉडी में ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की जो सप्लाई होती है वाया ब्लड, ये होता है आपका अंदर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। अब ज़रा एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात कर लेते हैं, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम में हम क्या करते हैं, जो हमारे वेस्ट मटेरियल है वो हमें बॉडी से बाहर निकालना है, ठीक है। और वो जो प्रोसेस होता है उसको आप क्या कहते हैं, एक्सक्रीशन कह रहे हैं। On contrary on contrary excretion is the process when the metabolic waste are eliminated from an organism, ठीक है। आपके मेटाबॉलिक वेस्ट जो है वो आपके बॉडी से बाहर होते हैं। In humans this function is performed through kidney, lungs and skin, ठीक है। देखिए जो भी आपका अगर ह्यूमंस की बात करें तो हमें स्वेटिंग होती है जो स्किन पे आपको देखने को मिलेगी। हमारे बॉडी में जितने भी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आप एक्सहेल करते हैं तो आप अपने जो लंग्स के थ्रू आप बाहर उसको बाहर निकाल रहे हैं। किडनी के थ्रू जो आपके वेस्ट मटेरियल है आपके यूरिनेशन के थ्रू वो बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो ये देखें, and animals the main excretory products are ammonia, carbon dioxide, urea, uric acid, guanine and creatinine. जितने भी एनिमल्स होते हैं सारे एनिमल्स में आपके जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं, जब आपके एक्सक्रीटरी, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स जितने भी एक्सक्रीटरी मटेरियल होते हैं, वेस्ट मटेरियल होते हैं, उसमें जनरली आपको ammonia, carbohydrate, carbon dioxide, ammonia, carbon dioxide, urea, uric acid, guanine और क्रिएटिनिन, ये चार, ये पांच चीज़ें बेसिकली आपको मिलती हैं। और इन्हीं के यानी कि आपके जो आपका जो एक्सक्रीटरी मटेरियल है उसके अंदर कौन सा जो कंपाउंड है वो प्रेजेंट है, उसी के बेस पे जो है वो आपका क्लासिफिकेशन किया गया था। यानी कि पहला तो है आपका अमो-, अमोनोटेलिज्म, यानी अमोनोटेलिज्म के अंदर क्या है कि जो टाइप ऑफ एक्सक्रीशन है जिसका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट आपका अमोनिया होता है उसको आप अमोनोटेलिज्म कहते हैं, ठीक है। In fishes, protozoans and echinodermata, poriferans and crustaceans fall into this category. तो इसके अंदर कौन कौन आ रहा है? फिश आ रहा है, प्रोटोजोआ आ रहा है, इकाइनोडर्मेटास आ रहा है, पॉलीफेरा आ रहा है और क्रस्टेशियंस, ठीक है। याद रखिएगा, एग्जाम्पल्स बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि ये सारे आपके अमोनोटेलिक जो है आपके अमोनोटेलिक ऑर्गेनिजम्स है, यानी कि इनके जो वेस्ट मटेरियल है उसके अंदर आपको अमोनिया देखा, अमोनिया जो है वो प्रेजेंट होता है। यूरियोटेलिज्म क्या होता है, यानी कि जिसके आपका एक्सक्रीटरी टाइप जो होता है वो यूरिया होता है, यानी कि एक्सक्रीशन जो होता है वो यूरिया के फॉर्म में होता है। तो जितने भी ह्यूमंस हैं, हम लोग जैसे हो गए, वो लोग ह्यूमंस जो हैं वो लोग यूरिया जो है तो उसको एक्सक्रीट कर रहे होते हैं, ठीक है। यूरिकोटेलिक के अंदर क्या होता है, जो आपका एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है वो आता है आपका होता है यूरिक एसिड। ये आपके रेप्टाइल्स, बर्ड्स, इंसेक्ट्स, इनके अंदर जो होता है आपका एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है वो होता है यूरिक एसिड। अमोनियोटेलिज्म के अंदर अगर हम देखते हैं तो इसके अंदर जो आपका एक्सक्रीटरी मटेरियल है वो आपका अमाइनो एसिड्स होता है। ये मलस्का और एकाइनोडर्मेटास के अंदर आपको ये चीज, ये फीचर्स देखने को मिलेगा। गुआनोटेलिज्म यानी कि इसके अंदर आपका गुआनो, गुआनिन, गुआनिन जो है वो आपको प्रेजेंट मिलेगा। स्पाइडर्स जो होते हैं वो अमोनिया को गुआनिन में कन्वर्ट कर देते हैं। और जब आपका एक्सक्रीशन यानी कि जब उनको वेस्ट मटेरियल बाहर निकालना होगा तो वो अमोनिया को गुआनिन के फॉर्म में चेंज करते हैं और गुआनिन के फॉर्म में एक्सक्रीट आउट करते हैं, ठीक है। तो ये आपके स्पाइडर्स जो हो गए वो आपका guanotelism type of excretion show करते हैं। Characteristic is also found in some reptiles, birds और अर्थवर्म। कुछ, अ, कुछ रेप्टाइल्स, बर्ड्स और अर्थवर्म के अंदर भी आपको गुआनोटेलिज्म जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो जितने भी एग्जाम्पल्स यहाँ पे मैंने आपको बताया उसको एग्जाम्पल को, एग्जाम्पल को ध्यान रखना है, उनके एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को ध्यान में रखना है। अगर इस एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को ध्यान में रखेंगे तो कहीं ना कहीं आपको ये नाम जो है वो जो जिस बेसिस पे क्लासीफाई किया है वो आपको ध्यान में रहेगा। तो बेसिकली आपका जो, अ, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वो और जो आपका, अ, एग्जाम्पल्स है वो, ये जो चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में रखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है।
अब हम कुछ एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स की बात, प्रोडक्ट्स की बात हो गई, अब ऑर्गन्स समझ लेते हैं कौन कौन से ऑर्गन्स जो होता है जैसे जो रेस्पॉन्सिबल है एक्सक्रीशन के लिए। तो जैसे ऑल वर्टिब्रेटर्स हैव किडनी, ठीक है, जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं उनके पास किडनी है जो आपका एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। प्लेटीहेलमिन्थेस की बात करते हैं तो उनके पास फ्लेम सेल्स है, ठीक है, जैसे कि planaria, liver fluke and tapeworm, इसके अंदर क्या आपको मिलेगा, फ्लेम सेल्स मिलेंगे। रेनेट सेल्स जो होते हैं नेमाटोडास लाइक लाइक एस्करिस, कुछ नेमाटोड्स के अंदर जैसे रेनेट सेल आपको देखने को मिलता है। रेनेट सेल जो होता है उनके एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जो आपके अर्थवॉर्म होता है उसके अंदर आपको नेफ्रीडिया देखने को मिलता है, ठीक है। Cockroaches have Malpighian tubules, Malpighian tubule जो होता है वो आपको कॉकरोच के अंदर देखने को मिलेगा। आपका मैल्पीजियन ट्यूब्यूल जो है वो भी आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स है। जितने भी यहाँ पे ऑर्गन्स दिए हैं वो आपको ध्यान में रखने कौन कौन से आपके एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं और कहाँ कहाँ वो आपके प्रेजेंट है। प्रॉन्स हैव एंटेनल ग्लैंड्स और ग्रीन ग्लैंड्स, जो आपके प्रॉन्स होते हैं उसके अंदर आपको ग्रीन ग्लैंड्स या एंटेनल ग्लैंड्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं for the process of excretion. Okay, यहाँ देखिए आपके एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, ठीक है, कि कैसे कैसे आपके इन्वर्टिब्रेट्स जो होते हैं वो उनका, जैसे आपके अर्थवॉर्म मैंने आपको क्या बताया नेफ्रीडिया होता है, या मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जिसमें grasshoppers, ants, bees, mainly insects के अंदर जो होता है आपका एक्सक्रीशन जो होता है वो आपका मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स होता है। और ह्यूमंस की बॉडी की बात करें तो किडनी के थ्रू जो होता है आपका एक्सक्रीशन होता है। एवोल्यूशन जैसे जैसे होता रहा वैसे वैसे जो है आपका जो जो मोड ऑफ एक्सक्रीशन है वो डेवलप हुआ और फाइनली ह्यूमंस के अंदर एक एक्सक्रीटरी पार्ट जो आपकी किडनी है वो डेवलप हुई। तो ये रहा आपका एक जो एक आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए आपकी पिक्चर जो है अपलोड करी गई है, ठीक है। Shivani Tiwari, yes yes we are completing the full course. Okay, सारा कोर्स जो है आपका कंप्लीट किया जाएगा और यहाँ पे जितने भी चीज़ें, जितना भी Animal Classification के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके एग्जाम के लिए हो सकती हैं, ठीक है, वो आपको बताया जा रही है। सिर्फ एफसीआई के लिए नहीं, आगे चल के जितने भी आपके बायोलॉजी के क्वेश्चन एनिमल किंगडम क्लासिफिकेशन से आपके लिए अराइज होते हैं वो सारे यहाँ पे डिस्कस किए जा रहे हैं। ओके, क्लास में बने रहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं organism animal kingdom Animalia are classified into different phylum including Porifera, Cnidaria, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordatas and Chordatas. तो ये देखिए अब जो है मेन कहानी शुरू होती है। अब तक तो आपने उनकी जो बेसिक बातें हैं वही पढ़ी। देखिए एनिमल्स कितने कॉम्प्लेक्स है, आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि इतने देर से क्लास चल रही है और अभी तक क्लासिफिकेशन जो है वो मेनली स्टार्ट भी नहीं हुआ है, ठीक है। अब आपको वेरियस जो आपके क्लासेस है, वेरियस फाइलम्स है, उनके जो फीचर्स है वो आप समझेंगे। देखिए अब, अब से, अब जब आप चीज़ें पढ़ना शुरू करेंगे तो अब आपके चीज़ें जो है समझना आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो मैंने आपको बता दी। आगे चल के अगर मैं कहती हूँ कि हाँ इस पर्टिकुलर फाइलम में आपकी नेफ्रीडिया प्रेजेंट होती है, तो हाँ अब हमें ध्यान में रहेगा कि हाँ मैंने नेफ्रीडिया बताया था, नेफ्रीडिया तो क्या था, नेफ्रीडिया तो हमारा एक्सक्रीटरी ऑर्गन था, ठीक है। तो इस तरह से आपको ध्यान में रहेगा, ठीक है, कि हाँ नेफ्रीडिया पहले मैम ने उसमें बताया था, हमारे जो, जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसके बारे में बताया था, हमारे रेस्पिरेशन सिस्टम के लिए बताया था मैम ने कि हाँ ये पल्मोनरी रेस्पिरेशन सिस्टम है। तो जितने भी ऑर्गन्स हैं एक एनिमल के अंदर वो कहीं ना कहीं आपके इवेलुएशन होने के बाद ही आपके एग्जिस्टेंस में आए, ठीक है। तो आपका वेरियस जो यहाँ पे क्लासिफिकेशन है वो अब स्टार्ट किया जा रहा है, तो पेशेंस से बने रहिए क्लास में, हर एक चीज़ आपको अच्छी तरह से समझाई जाएगी, ठीक है। Animal kingdom classified on the basis of presence and absence of vertebral column, यानी कि उनके अंदर वर्टिब्रल कॉलम है या नहीं है उसके बेस पे एनिमल्स को क्लासीफाई किया गया था। पहले आपके आते हैं वर्टिब्रेटर्स जिसके अंदर बैकबोन होती है, और दूसरा आपका होता है इनवर्टिब्रेट्स जिसके अंदर बैकबोन प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। तो हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे, सारे फाइलम्स को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला फाइलम जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं, क्लासिफिकेशन आपकी स्टार्ट हो गई है। आपका जो क्ला-, इस क्लास को अपने सारे फ्रेंड्स जो भी बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं उन सबके साथ ये शेयर कीजिए, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बेसिक क्वेश्चंस जो है आपको याद जो नहीं, आपके एग्जाम में जो फंसने वाले हैं वो यहीं से फंसने वाले हैं। और आपका एक जो होता है सिर्फ एक क्लास में, इसको आप एक मैराथन क्लास कंसिडर कीजिए। इस क्लास के अंदर पूरा एनिमल किंगडम की जो डिटेल्स है वो आपको एक्सप्लेन कर दी जाएगी, ठीक है, हर एक चीज़ को समझाया जाएगा। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस क्लास को शेयर कर दीजिए, कोई डाउट्स हो उसको कॉमेंट कीजिए। और कोशिश यही करी जा रही है कि एकदम बेसिक और एकदम सिंपल वर्ड्स में जो है आपको समझाया जाए, ताकि आपको जो है हर एक चीज़ अच्छी तरह से समझ में आए, ठीक है। तो <clears throat> क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। Welcome welcome Shivani. क्लास को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स का शेयर कर दीजिए और क्लास में बने रहिए। रेगुलरली क्लासेस आपके लिए जो आपके लिए हेल्पफुल क्लासेस है वो अपलोड करिए। कोर्सेज है वो आपको मिनिमल कॉस्ट पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं, कोर्सेज में एनरोल हो जाइए। क्लास को लाइक कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप जो है टाइमली क्लास में ज्वाइन हो सके, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपकी क्लासिफिकेशन की, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्लास, पहला फाइलम क्या है आपका, पोरीफेरा है। तो पहले पोरीफेरा की बात करते हैं, ठीक है। पोरीफेरा में क्या है, phylum Porifera are the lowest multicellular animals belonging to the kingdom Animalia. अगर आप एनिमेलिया किंगडम की बात करते हैं तो उसमें जो सबसे लोएस्ट, जो सबसे कम जिसके अंदर आपको मॉडिफिकेशन देखने को मिलेगा वो है आपका एनिमेलिया किंगडम के अंदर। The word Porifera mainly refers to pores, यानी कि जिसके बॉडी पे आपको वेरियस पोर्स देखने को मिलेंगे वो किस में लाई करते हैं, वो आपके लाई करते हैं पोरीफेरा के अंदर। The poriferans has spongy appearance and therefore they are called sponges. जो आपने स्पॉन्ज पढ़ा था, जब मैंने आपको आगे एग्जांपल दिया होगा जब यहाँ पे चीजें पढ़ाई जा रही है, स्पॉन्ज बोला जा रहा है, पोर बेरिंग नेफ्रीडिया बोला जा रहा है, इसको बिल्कुल वापस जब आप स्टार्टिंग से जब नोट्स बनाते रहोगे, पढ़ोगे और नोट्स बनाते रहोगे, तो ये सारे पॉइंट्स जब आपस में रिलेट करोगे ना तो बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। इतनी बड़ी क्लास आपको विद इन लगेगा कि भाई मैम ने इतना लंबा पढ़ा है, हमें तो भाई बीस मिनट में समझ में आ गया। ये तब समझ में आएगा जब सारे पॉइंट्स को आप हाईलाइट करें। जितना लाइन्स मैम यहाँ पे अंडरलाइन करते वो सारे लाइन्स आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। They are attached to the substratum and do not move, यानी कि ये जो एनिमल्स होते हैं ये मूव नहीं करते हैं, एक किसी जगह पे जाके अटैच हो जाते हैं और वहीं अपना जो पूरा बॉडीली जो फंक्शंस है वो कर रहे होते हैं, ठीक है। They have the ability to absorb and withhold fluid, यानी कि इनके अंदर एक कैपेसिटी होती है कि ये अपने जो, अ, जितने भी फ्लूइड्स हैं, जितने भी आपके वेस्ट मटेरियल, जितने भी प्रोसेस हैं, उनको अपने अंदर रख सकते हैं और उसके बाद अपना प्रोसेस जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ इनके फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर जो है वो आपको बताए जा रहे हैं, ध्यान से सुनते रहिए। They are mostly found in marine water, only a few are found in fresh water. Mainly ये मराइन वाटर में यानी कि आपका ओशंस वगैरह में, सी में आपको देखा जाए, कुछ आपको फ्रेश वाटर में भी पाए जा सकते हैं। They are इधर रेडियली सिमेट्री और एसिमेट्रिकल, यानी कि जनरली ये आपके रेडियली सिमेट्री वेरियस ऑर्गेनिजम्स के अंदर फॉल करते हैं। जनरली ये एसिमेट्रिकल होते हैं या फिर आपके रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं। The, their body is usually cylindrical, cylindrical body structure होती है। The scleroblast secretes spiracules with spongin fibers which secreted by the spongioblast, ठीक है। तो ये जो आपके स्पॉन्जेस होते हैं उसके अंदर जो आपके छोटे-छोटे आपके जो स्पाइक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, छोटे-छोटे पोर्स प्रेजेंट होते हैं, जिसके अंदर जो आपके स्पॉन्जिन फाइबर्स जो होते हैं वो सिक्रीट होते हैं बाय स्पॉन्जियोब्लास्ट, ठीक है। They have no organs in their body, उनके बॉडी में कोई ऑर्गन यानी कि ऑर्गन सिस्टम ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्या है नहीं। That they depict cellular grade of organization. मैंने पहले बोला कि उनके अंदर ऑर्गन, ऑर्गन्स नहीं है क्योंकि उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जो है, जब मैंने क्लासिफिकेशन स्टार्ट कराई थी तभी मैंने आपको बताया था कि जो आपका cellular level of body organization होता है, फिर tissue level of body organization होता है, ऑर्गन लेवल ऑफ, और फिर organ system level of body organization. तो इसलिए इसके अंदर कौन सा आपका लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, cellular grade level of body organization इसके अंदर देखने को मिलेगा। The body comprises numerous pores known as ostia and osculum, ठीक है। बहुत सारे जो पोर्स आपके इसकी बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं उसको आप क्या कह रहे हैं, ऑस्कुलम कह रहे हैं। The central cavity is called as spongocoel and atrium which opens outside through the osculum, ठीक है। जो आपका अंदर की कैविटी है आप उसको क्या कहते हैं, स्पॉन्जोसील कह रहे हैं। और जो एट्रियम है वो बाहर की तरफ खुलता है ताकि आपके जो भी आपके एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं उसका काम कर सके, एक्सक्रीशन का काम कर सके वो। और वो जो पोर है वो किसकी तरफ थ्रू खुल रहा होता है, आपका ऑस्कुलम के थ्रू खुल रहा होता है। The reproductive, the they reproduce asexually by budding and fragmentation. इनके अंदर जो आपका फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होता है वो एसेक्सुअल होता है, और ये रिप्रोड्यूस कैसे कर रहे होते हैं, आपके बडिंग और फ्रेगमेंटेशन के थ्रू ये जो होता है आपके रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं। न्यूट्रिशन इज होलोजोइक। होलोजोइक का मतलब क्या है, ये पूरा जो आपका जो भी न्यूट्रिएंट का जो अमाउंट होता है उसको इनगल्फ करते हैं और फिर उसको अंदर जो होता है वो ले लेते हैं, और फिर जो चीज़ इनको रिक्वायर्ड नहीं होती वो उसी बॉडी स्ट्रक्चर से बाहर रिलीज कर देते हैं। They have neurosensory cells but are devoid of any specialised, इनके अंदर कोई स्पेशलाइज्ड नर्वस सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपके अंदर एक न्यूरोसेंसरी सेल्स आपको इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। जब आपके अंदर न्यूरोसेंसरी सेल्स प्रेजेंट, अभी तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ आपके आसपास बॉडी के ऑर्गेनाइजेशन में ये कोई तो सेंसर सेंसरी सेल्स आपको प्रेजेंट, ताकि आपको पता चले कि आपके आसपास जो है वो फूड आइटम प्रेजेंट है या नहीं, या आप जो है एक पर्टिकुलर सही एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट कर रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो इसमें कोई कॉम्प्लेक्स नर्वस सिस्टम तो प्रेजेंट नहीं होता है, बट जो आपके न्यूरो सेंसरी सेल्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसके एग्जाम्पल्स, क्लाथरीना, ठीक है, स्काइपा, ड्यूप्लेक्टेला, हाइलोनेमा, स्पॉन्जिया, स्पॉन्जिला, ये सारे जो हैं आपके एग्जाम्पल्स हैं किसके, पॉरीफेरा के, ठीक है। ये रहे आपके पॉरीफेरा के जो डायग्राम्स है, ठीक है। सिलेंड्रिकल बॉडी स्ट्रक्चर है, ये ऊपर जो है ये आपका ऑस्कुलम है, ठीक है, आपका वेरियस पोर्स जो है बॉडी में प्रेजेंट है, ठीक है, एक जगह कहीं ये लोग अटैच हो जाते हैं, और ये आपका पूरा स्ट्रक्चर है, ठीक है। ये पॉरीफेरेंस है, वेरियस पॉरीफेरेंस यहाँ आपको दिखाए गए हैं, ठीक है। अब अगला किंगडम आपका, अगला फाइलम क्या है आपका, अगला फाइलम है आपका सिलेंटरेटा, ठीक है। फाइलम सिलेंटरेटा की बात करते हैं। It is a group of aquatic और marine organisms and a member of the animal kingdom. They are usually found attached to the rocks and at the bottom of the sea. They are multicellular and simplest group of invertebrate animals found in colonies or in solitary, ठीक है। तो ये जो आपके एनिमल किंगडम का एक ग्रुप है, ये भी आपका मैराइन और एक्वाटिक सिस्टम के अंदर आपको मिलता है, ठीक है। इसके फीचर्स कुछ है वो आप देख लेते हैं, ठीक है। पहले तो ये आप, आपको लग रहा हो कि मैम आपने पॉरीफेरा में भी तो ये बताया था कि वो कहीं से अटैच रहता है, तो इसमें क्या अंतर है। देखिए हर एक में कुछ कुछ एक इंपॉर्टेंट फीचर्स आपको अलग दिखने को मिले हैं, तभी उनको डिफरेंट फाइलम में जो है वो क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म को एक पर्टिकुलर फाइलम का नाम दिया गया क्योंकि उसमें एक पर्टिकुलर जो है आपका एक फीचर आपको देखने को मिला जब स्टडी करी गई, ठीक है। तो इसमें देखते हैं, they are mostly aquatic and marine habitat animals.
ठीक है। These species exhibits a tissue level organization, यानी इनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, वो टिश्यू लेवल है। पिछले वाला क्या था, सेलुलर लेवल था। The mouth is enclosed with thin and short tentacles. वहाँ पे आपके माउथ खुले हुए थे, पर यहाँ पे जो है आपका enclose by thin and short, thin and short tentacles, जो आपके माउथ जो थे वो बंद होते हैं। और ये डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, यानी कि जब इनका जो जर्म लेयर है तो वो दो लेयर का बना हुआ होता है, two layers of cell. Ectoderm, one layer makes up the cell outside the body, और एंडोडर्म जो कि इनर बॉडी, जो इनर लेयर होता है बॉडी का। ये सारी चीज़ आपको स्टार्टिंग में बताई गई ताकि जब आप ये पढ़ें तो मुझे वापस से इसको रिपीट ना करना पड़े, ठीक है। They have their cavities in their body, यानी कि उनकी बॉडी के अंदर आपको एक खाली जगह या कैविटी देखने को मिलेगी। The body is radially symmetrical, उनकी बॉडी जो है वो रेडियली सिमेट्रिकल है, यानी कि किसी भी प्लेन की किसी भी एक्सिस से काटते हैं तो आपकी बॉडी जो है टू इक्वल हाफ्स में जो है डिवाइड होती है। The digestion is both intracellular and extracellular, यानी कि जो आपके जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो विद इन द सेल भी हो रहा है और जो बाहर सेल के बाहर भी हो रहा है, ठीक है। Nervous system and circulatory system are absent. अब ये देखिए, ये पॉइंट है, देखिए इसमें आपके जो नर्वस सिस्टम है और आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है ये प्रेजेंट नहीं होते हैं। They excrete and respire through simple diffusion, simple diffusion के मोड से रेस्पायर करते हैं। और इसके अंदर भी आपका एसेक्सुअल मेथड ऑफ जो होता है वो रिप्रोडक्शन होता है और बडिंग के थ्रू ये रिप्रोड्यूस करते हैं। और आपके कुछ कुछ सिलेंट्रेट्स जो होंगे उसके अंदर आपको सेक्सुअल मोड देखने को मिलेगा। जो आपके सिलेंट्रेट्स हैं इनको ही आप नाइडेरिया भी कहते हैं। अगर आपको ये कहे नाइडेरिया या फिर आपको नाइडेरियंस कहे तो उसका मतलब सिलेंट्रेटा है। सिलेंट्रेटा का ही दूसरा नाम क्या है, नाइडेरिया है। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, सिलेंट्रेटा को ही नाइडेरिया कहा जाता है। Because they contain specialised cell called cnidoblast, इनके अंदर एक नीडोब्लास्ट सेल प्रेजेंट होता है इसलिए इनको नाइडेरिया कहा जाता है। They possess stinging structure called nematocytes, ठीक है। तो इनके अंदर एक स्टिंगिंग स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको आप निमेटोसाइट्स कहते हैं। Coelenterates use tentacles to capture the food and draw it into the opening, ठीक है। तो जो आपके जो यहाँ पे टेंटिकल्स मैंने आपको बताए थे आ, पिछले वाले में कि उनके पास टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं, वो टेंटिकल्स क्या होते हैं, वो फूड को जो है वो कैप्चर करते हैं और उसको इनगल्फ करने के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। Their poison is so deadly that they can paralyse a very large creature, यानी कि यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, एक स्टिंगिंग स्ट्रक्चर, यानी कि कुछ ऐसा चुभ, इनके अंदर इतना पॉइजन प्रेजेंट होता है कि अगर ये आपके बॉडी में स्टिंग करेंगे, चुभ गए या इनकी ये आपके बॉडी में एक अटैक कर दिया तो इनके अंदर इतना पॉइजन, इतना डेडली पॉइजन प्रेजेंट होता है कि ये पैरालिसिस भी कॉज कर सकता है, ठीक है, किसी भी हायर क्रिएचर के अंदर। अब इसके एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो एग्जाम्पल में आपका हाइड्रा, ओबेलिया, ओरेलिया, राइजोस्टोमा, मैट्रिडम, मैट्रीडियम एंड जेनिया, ये सारे आपके सिलेंट्रेटा के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स ध्यान में रखिए, कुछ आपके फीचर्स जो मैं यहाँ पे हाईलाइट कर रही हूँ उनको ध्यान में रखते रहिए, ठीक है।
ये आपके सिलेंट्रेटा के आपके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। पिक्चर्स जो हैं इसमें आपके वेरियस सिलेंट्रेट्स आपको दिखाए गए हैं। Now will talk about the Ctenophora. अगर आप टीनोफोरा की बात करते हैं तो टीनोफोरा में देखिए क्या है, this phylum is this is a phylum of exclusive marine invertebrate. Ctenophora means comb bearing, ठीक है। अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए कि कॉम्ब बियरिंग एनिमल्स जो होते हैं वो कौन से फाइलम में प्रेजेंट होते हैं, तो आप सीधे आंसर क्या लगाएंगे, टीनोफोरा लगाएंगे, ठीक है। They are commonly known as comb jellies और सी वॉलनट्स। इनको आप कॉम्ब जेलीज कहते हैं या सी वॉलनट्स कहते हैं। The distinguishing features of this phylum is presence of comb plates with the cilia that is used for locomotion. ठीक है, इनके अंदर जो है आपके कॉम्ब प्लेट्स प्रेजेंट होते हैं, सीलिया प्रेजेंट होते हैं जो कि हेल्प करते हैं किसमें, इनके लोकोमोशन में, ठीक है। इसलिए इनको कॉम्ब जेलीज कहते हैं, इसलिए इनको दूसरे जो कैटेगरी में उसमें डाला गया है, ठीक है। अब बात करते हैं दे आर ऑल्सो डिप्लोब्लास्टिक, ये भी डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। दो जर्म लेयर आपका प्रेजेंट है। Mesoglea is present between the ectoderm and endoderm which is not, जो आपका बीच में मीजोडर्म प्रेजेंट नहीं होता, आपका मीजोग्लिया प्रेजेंट होता है इसके अंदर, क्योंकि आपका जो देखिए मीजोडर्म तो वेल डिफाइंड जो स्ट्रक्चर है, लेकिन वो इसमें जो है मीजोग्लिया प्रेजेंट होता है जो कि वेल डिफाइंड या वेल डिफरेंशिएटेड नहीं होता, ठीक है। दे आर एसिलोमेट, यानी कि इनके अंदर सिलोम्स प्रेजेंट नहीं होता है। They are acoelomate, radially symmetrical with tissue level of body organisation, ठीक है। Ciliate combs are the locomotory organs, it has the group of cilia that helps in locomotion, ये आपके लोकोमोशन में हेल्प करता है। The gastrodermis contains nutritive cells, germ cells and photo photocytes which stores food. अब यहाँ पे आप देखिए क्या यहाँ पे बोल रहा है कि आपके nutritive cells, germ cells and photocytes जो होते हैं वो आपका हेल्प किसके लिए करते हैं, फूड स्टोरेज के लिए, produce eggs, sperms and are responsible for bioluminescence. एक इंपॉर्टेंट फीचर है आपका, बहुत ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन डायरेक्टली यही पूछ लेता है कि कौन से फाइलम में बायोलुमिनेसेंस, बायोलुमिनेसेंस की प्रॉपर्टी जो है वो आपको देखने को मिलती है, तो तुरंत आंसर लगाना है टीनोफोरा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है ये। Ciliated cells in the gastrodermis are responsible for water circulation in canal and जो आपके जो सीलिया, जो आपके सीलिया प्रेजेंट है वही रेस्पॉन्सिबल है किसके लिए, वाटर सर्कुलेशन के लिए और रिमूवल ऑफ वेस्ट के लिए, ठीक है। Ctenophora reproduce sexually, fertilization occurs outside the body and development is indirect. अब तक जो आपका रिप्रोडक्शन हो रहा था वो एसेक्सुअली हो रहा था, इसमें मॉडिफिकेशन हुआ, इवैल्यूएशन हुआ, इसमें सेक्सुअली हो रहा है, ठीक है। अब देखिए इसके एग्जाम्पल्स, प्लूरोब्रैकिया, बीरियो, मिनोप्सिस, बोलिनोप्सिस एंड टीनोप्लाना, ये सारे आपके किसके अंदर आते हैं? टीनोफोरा के अंदर आते हैं। ये आपका फीचर्स है, ठीक है। ये देखिए कॉम जेली लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, और यही आपका हेल्प करता है किसके अंदर? कैप्चरिंग ऑफ फूड के लिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्लेटीहेलमिन्थेस के बारे में, ठीक है। तो अगला आपका फाइलम क्या है? प्लेटीहेलमिन्थेस। तो इसकी बात करते हैं, Platyhelminthes have the following important characteristics. अब इसके अंदर जो आप कैरेक्टरिस्टिक है वो आप देखेंगे तो अब तक क्या देखा था आपने? डिप्लोब्लास्टिक देखा था, लेकिन प्लेटीहेलमिन्थेस की अगर बात करते हैं तो इसमें जो होता है आपका ट्रिप्लोब्लास्टिक आपका बॉडी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है, एसिलोमेट होते हैं और बायलैटरल सिमेट्री इसके अंदर पाई जाती है, ठीक है। मे बी फ्री लिविंग और पैरासिटिक, ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और पैरासिटिक भी हो सकते हैं। They have an organ level of body organisation, के इनका अब तक क्या था? Tissue level of body organisation था, इसके अंदर organ level of body organisation है। बॉडी है सॉफ्ट कवरिंग विथ और विदाउट सीलिया, ठीक है। जो आपके बॉडी कवरिंग है उसमें आपको सीलिया प्रेजेंट हो भी सकता है और नहीं भी प्रेजेंट हो सकता है। Their body is dorsoventrical flatten without any segments and appears like leaf, ठीक है। तो ये जो आपके प्लेटीहेलमिन्थेस है, फ्लैट वॉर्म्स, जितने भी आपके फ्लैट वॉर्म्स होते हैं वो प्लेटीहेलमिन्थेस के अंदर प्रेजेंट होते हैं। एकदम फ्लैट स्ट्रक्चर, एकदम पत्ते जैसा स्ट्रक्चर जो है आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। They are hermaphrodite. Hermaphrodite का मतलब है कि आपके मेल और फीमेल ऑर्गन्स जो होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेल और फीमेल ऑर्गन्स जो है वो आपके प्रेजेंट है एक ही बॉडी के अंदर, ठीक है। They reproduce sexually by fusion of gametes and asexually by regeneration by fusion and regeneration. Fertilization is internal. तो इसके अंदर आपका सेक्सुअली जो होता है वो आपका रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। और एसेक्सुअली जो होता है वो रिप्रोडक्शन के बायस होता है कि अगर आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो वो होगा आपका एसेक्सुअल रीजनरेशन जो हो रहा है वो आपका होगा फिजन से या रीजनरेटिंग प्रॉपर्टी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। और जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल फर्टिलाइजेशन के अंदर पाया जाता है। फ्लेम सेल्स मैंने आपको बताया था, ठीक है। फ्लेम सेल्स जो प्लेटीहेलमिन्थेस के अंदर प्रेजेंट होते हैं ये एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में आपकी हेल्प कर रहे होते हैं। Nervous system comprises the brain and two longitudinal nerve cord arranged in a ladder like fashion, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल्स जो है वो आप देख लीजिए। इसके एग्जाम्पल क्या है? प्लानेरिया। प्लानेरिया आपने बहुत बार सुना होगा, जब आप प्लेटीहेलमिन्थेस की बात कर रहे हैं तो आपने ये जो एग्जाम्पल है प्लानेरिया, ये आपने बहुत से ज़्यादा सुना होगा। ओटोप्लाना, टीनिया एंड कॉन्वोलूटा, ठीक है, कॉन्वोलूटा जो होता है, ये सारे जो आपके ऑर्गेनिजम्स है ये किसके अंदर लाई करते हैं? प्लेटीहेलमिन्थेस के अंदर लाई कर रहे होते हैं, ठीक है।
ये रहे आपके कुछ डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जो आपके प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर लाई करते हैं। देखिए बिल्कुल एकदम लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो है वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एकदम पतले एकदम फ्लैट वॉर्म्स होते हैं, बिल्कुल एकदम लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको प्रेजेंट होगा इसके अंदर, ठीक है। बायोलॉजी में आपको सारे जो एनिमल्स हैं उनकी जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको सारे फोटोज जो आपके डाले गए, इमेजेस डाले गए हैं, ताकि बिल्कुल आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। थियरी पढ़ें और बायोलॉजी की जो बुक होती है वो आपको इसलिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है क्योंकि उसके अंदर आपको बहुत सारे पिक्चर्स देखने को मिलते हैं। पिक्चर्स से जो होता है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग कहीं ना कहीं बढ़ रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आप कोशिश किया कि जितने भी अवेलेबल ऑर्गेनिजम्स हैं जो आपके अंडरस्टैंडिंग को बूस्टअप कर सके वो सारे पिक्चर्स जो है उसमें ऐड किए हैं मैंने, ठीक है। अगला जो हमारा फाइलम है वो फाइलम क्या है, एशलमेंथीज है, ठीक है। एशलमेंथीज फाइलम जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट है। अब जरा इसके बारे में देखते हैं एशलमेंथीज क्या होते हैं। Aschelminthes are commonly known as the round worms. जितने भी राउंड वर्म्स होते हैं वो आपके एशलमेंथीज के अंदर पाए जाते हैं। They are free living और parasitic. They are found in soil, fresh water और as parasitic on plant, animals and even in humans, ठीक है। तो एशलमेंथीज जो होते हैं वो सारे राउंड वर्म्स होते हैं। ये आपके सॉइल में, फ्रेश वाटर में और एनिमल्स और ह्यूमंस के ऊपर एज अ पैरासाइट भी आपको ये देखने को मिलते हैं। Ascaris is found living as endoparasite in human intestine. देखिए जब आपके बोलते हैं ना कि इन्फेक्शन हो जाता है और पेट में कीड़े पड़ जाती है, ठीक है, तो वो जो कीड़े जो आपके एस्करीज होती है वही वो कीड़े होते हैं जो आपके पेट में पड़ जाते हैं ड्यू टू इन्फेक्शन, ठीक है। तो ये आपके इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। जनरली छोटे बच्चों में ये चीज़ आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। The body is bilaterally symmetrical and triploblastic, ठीक है। तो आपकी जो बॉडी होती है वो बायलैटरल सिमेट्रिक शो करती है और ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर की होती है। और इसी एशलमेंथिस के अंदर आपको सीडोसिलोम यानी कि फॉल्स सिलोम जो है वो आपको देखने को मिलेगा। They have organ system level of body organisation, यानी कि इनके अंदर जो है आपको organ system level of body organisation देखने को मिलेगा। Digestive comprise a complete alimentary canal with muscular pharynx, यानी कि इनके अंदर जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो एकदम जो है आपका कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जिसको, uh, विथ मस्कुलर फेरिंग्स, ठीक है। In Ascaris the rectum opens into the, into the anus in female in and cloaca in males present posteriorly. अगर आप एस्करिस की बात करें, ठीक है, तो जो आपका रेक्टम है वो एनस में खुलता है फीमेल्स के अंदर और क्लोका में खुलता है इन मेल्स, ठीक है। और ये सारे, अ, जो पोस्ट के पीछे उनके एंड पॉइंट पे जो होता है वो प्रेजेंट होते हैं। The respiratory system is absent and gaseous exchange occurs through the body surface. अब इसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम तो आपका प्रेजेंट है, लेकिन आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो प्रेजेंट नहीं है। तो जितना भी आपका गैसेस एक्सचेंज होता है वो बॉडी सरफेस से हो रहा होता है, ठीक है।
एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एग्जाम्पल्स में round worm, hook worm, filarial worm जिसको आप वुचेरिया बोलते हैं, जो फाइलेरियासिस आपका कॉज करता है, पिन वर्म, ये सारे आपके क्या, और मेजर एग्जाम्पल आपका एस्करिस है। क्वेश्चन मेनली आपका एस्करिस से पूछ लेता है या फिर फाइलेरियल वर्म वुचेरिया से पूछ लेता है, ठीक है, कि ये कौन से फाइलम में जो है वो जो है लाई करते हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं पैरासिटिक इफेक्ट जो है यानी कि ह्यूमंस पे जो है पैरासिटिक इफेक्ट शो करते हैं, तो इसलिए ये जो एग्जाम्पल्स हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। ये रहे आपके कुछ एग्जाम्पल्स, ठीक है। So your next phylum is Annelida. अब हम एनालिडा की बात करते हैं। एनालिडा की अगर हम बात कर रहे हैं, they are coelomate and triploblastic. अब यहाँ से जो एनालिडा जो है आपका बॉडी में सिलोम यानी बॉडी कैविटी जो आपके एंडोडर्म, मेसोडर्म और एक्टोडर्म है, इसके बीच में जो आपको जो है कैविटी प्रेजेंट होगी जिसको आप सिलोम कहते हैं, तो ये जो होते हैं वो सिलोमेट एनिमल्स होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक नेचर के होते हैं, have organ system level of body organisation and the body is segmented, ठीक है। जो बॉडी होती है वो बिल्कुल सेगमेंटेड होती है। They respire through their body surface, उनके बॉडी सरफेस के थ्रू वो रेस्पायर करते हैं। नेफ्रीडिया आर एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स, जो नेफ्रीडिया होते हैं एनिलिडा के अंदर जो रेस्पिरेटरी एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं वो होते हैं नेफ्रीडिया, ध्यान रखिएगा ये सारी बातें, ठीक है। They have a well developed circulatory and digestive system, इसके अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो वेल डेवलप्ड होता है। Their body contains haemoglobin which gives them red colour, इनके बॉडी का जो के अंदर जो फ्लूइड होता है उसमें आपको हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होगा जो रेड कलर देता है। Regeneration is very common characteristic of Annelida. Regeneration का मतलब यह है कि वो वापस अपने बॉडी पार्ट्स को रीजनरेट कर लेते हैं, ठीक है। ये आपको फीचर एनालिडा के अंदर देखने को मिलेगा। Setae helps them into the movement, इनके बॉडी में सीटिया प्रेजेंट होता है, सीटिया एक बॉडी स्ट्रक्चर है जो प्रेजेंट है और ये हेल्प करता है इनके बॉडी मूवमेंट के लिए, ठीक है। Most of the Annelida are hermaphrodite, जितने भी एनालिडाज हैं वो आपके हर्माफ्रोडाइट्स होते हैं, ठीक है, यानी कि मेल फीमेल आपके एक ही बॉडी में प्रेजेंट होता है। The reproduce through sexual and asexual, क्योंकि देखिए इसके अंदर रीजनरेशन की कैपेसिटी है तो एसेक्सुअली भी ये रिप्रोड्यूस करता है और ये जो है वो सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करता है क्योंकि इसके अंदर मेल और फीमेल ऑर्गन्स प्रेजेंट है। दे रिप्रोड्यूस सेक्सुअली और इसके एग्जांपल्स होंगे आपके अर्थवर्म एंड लीचेस। तो आपके अर्थवर्म और जो लीचेस हैं वो आपके एनालिडा कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। ये देखिए आप लीच देख रहे होंगे, इसमें देखेंगे छोटे छोटे सेगमेंट्स आपको देखने को मिल रहे होंगे, बॉडी सेगमेंट्स होंगे जो जो बॉडी सेगमेंट्स हेल्प किसमें कर रहे हैं, इनके मूवमेंट में कर रहे होते हैं, ठीक है।
तो अब हम बात करने जा रहे हैं आर्थ्रोपोडा के बारे में, ठीक है। आपका अगला जो फाइलम है वो है आपका आर्थ्रोपोडा, ठीक है। तो आर्थ्रोपोडा का के बारे में हम बात करते हैं। It is the largest phylum with about 9 lakh species, ठीक है। जो आपका एनिमल किंगडम के अंदर सबसे बड़ा फाइलम जो होता है वो होता है आपका आर्थ्रोपोडा फाइलम, और इसके अंदर लगभग 9 लाख स्पीशीज जो है आपकी अभी तक डिस्कवर हुई हैं और बहुत सारे स्पीशीज जो अभी तक डिस्कवर हो भी नहीं पाई हैं। तो सबसे बड़ा फाइलम जो है वो है आपका Arthropoda. They may be aquatic, terrestrial and even parasitic, ठीक है। तो ये आपके एक्वाटिक हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, पैरासिटिक हो सकते हैं। They have joint appendages. Arthropoda का एक इंपॉर्टेंट फीचर है कि they have joint appendages and chitinous exoskeleton. जो आपका काइटिन, जो एक्सोस्केलेटन होगा उसके अंदर आपको जो प्रेजेंट होगा वो काइटिन प्रेजेंट होता है, ठीक है। This phylum include several large classes, contains class Insecta. सबसे बड़ा क्लास जो इसके अंदर आप स्टडी करते हैं वो क्लास इंसेक्टा जो होता है वो आप स्टडी करते हैं, which which itself represent a major portion of the animal species in the world. अगर आप इंडिया वर्ल्ड में बात करते हैं एनिमल स्पीशीज की, सबसे ज़्यादा एनिमल स्पीशीज आपकी कौन सी पाई गई है, तो वो आपकी इंसेक्ट पाई गई है। और जो इंसेक्ट क्लास है वो किस फाइलम के अंदर आप स्टडी करते हैं, वो आप स्टडी कर रहे होते हैं फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंदर। इसीलिए ये आपका सबसे लार्जेस्ट फाइलम भी कहा जाता है, ठीक है। They possess the ability to survive in every habitat. अब इनकी बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक बॉडी स्ट्रक्चर सेगमेंटेड है, बायलैटरल सिमेट्री है, organ level of system, organ system level of body organisation इनके अंदर देखा जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देख लीजिए, वो क्या है, the body is divided into head, thorax and abdomen, ठीक है। आपकी बॉडी जो है वो हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन में जो है वो तीन पार्ट्स में वो डिवाइडेड होती है। Exoskeleton is made up of chitin. तो ये जो आपका, ये जो लाइन है आपकी ये इंपॉर्टेंट है। जो सेकंड पॉइंट यहाँ पे आपका दिया गया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपके इंसेक्ट का जो कहीं ना कहीं कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो है आपका शो करता है। Their body has joint appendages which helps in locomotion, ठीक है। उनके बॉडी में जॉइंट अपेंडेजेस प्रेजेंट हो जो उनकी मूवमेंट के लिए हेल्प करते हैं। The coelomic cavity is filled with blood, यानी कि उनके अंदर जो सीलोम होता है, उस जो सिलोमिक कैविटी जिसके अंदर प्रेजेंट है वो जो है वो आपके ब्लड से फिलअप होती है। They have open circulatory system. जितने भी आपके आर्थ्रोपोडा होते हैं उसके अंदर आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है वो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, यानी कोई पर्टिकुलर ब्लड वेसल जो है वो आपके आपके प्रेजेंट नहीं है। तो मैं आपको पहले बताया एक्सोस्केलेटन जो है वो आपका काइटिन का बना हुआ है, ठीक है। The terrestrial arthropod excrete through Malpighian tubules. जितने भी आपके टेरेस्ट्रियल आर्थ्रोपोड्स हैं वो मालपीजियन ट्यूब्यूल से ही एक्सक्रीशन करते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखिएगा। While the aquatic ones excrete through green glands और कॉक्सल ग्लैंड। बाकी जो आपके, क्योंकि ये देखिए आपके टेरेस्ट्रियल भी है, एक्वाटिक भी है, पैरासिटिक भी है, तो जितने टेरेस्ट्रियल आर्थ्रोपोड होंगे वो सारे आपके मालपीजियन ट्यूब्यूल से जो है एक्सक्रीशन कर रहे होंगे।
एक्वेटिक जो होंगे वो आपके ग्रीन ग्लैंड्स या कॉक्सल ग्लैंड्स के थ्रू आपका जो है एक्सक्रीशन कर रहे हो, ठीक है। दे आर यूनिसेक्सुअल, ये यूनिसेक्सुअल होते हैं यानी कि एक मेल और एक फीमेल, ठीक है। आपका फर्टिलाइजेशन जो है वो एक्सटर्नल होता है या इंटरनल होता है। They have well developed digestive system, इनके अंदर जो डाइजेस्टिव सिस्टम आपका प्रेजेंट है वो वेल डेवलप्ड होता है। They respire through the general body surface called trachea. Trachea के थ्रू ये जो होता है ये अपना जो है रेस्पिरेशन जो है वो कर रहे हैं। ट्रैकियल सिस्टम इसके अंदर प्रेजेंट होता है। देखिए रेस्पिरेशन और जो आपका एक्सक्रीशन है इन दोनों का एग्जांपल मैंने आपको पहले ही बताया। इस चीज़ को अगर ध्यान में रखते रहे कि कौन कौन से ऑर्गेनिज्म के अंदर कौन कौन सा आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रेजेंट है, कौन सा एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रेजेंट है, क्वेश्चन इसी से पूछा जाता है। आपको कहीं पे भी ये पूरे फीचर्स लिखने को नहीं पूछेगा, या आपको जो उनके अंदर कौन सी कैविटी है उनके अंदर। देखिए अगर एक आप, जो एडवांसमेंट आप पढ़ रहे हैं तो उसमें जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको ध्यान में रखते रहिए, ठीक है। They contain sensory organs like hairs, antenna and simple compound eyes, auditory organs and statocysts. यानी कि देखिए इसके अंदर जब आप देखेंगे इंसेक्ट्स में आप देखेंगे उनके अंदर एंटीना प्रेजेंट, उनकी जो आई होती है वो कंपाउंड आई होती है, ठीक है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये रहे आपके वेरियस आर्थ्रोपोडस, यहाँ पे देख रहे हैं आप बटरफ्लाइज है, house fly, lady bug, grass hoppers वगैरह हैं, एंट्स हैं, ठीक है, बीटल्स हैं, ये सारे आपके जो आते हैं ये आर्थ्रोपोडा कैटेगरी के अंदर ही लाई कर रहे होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपका अदर किंग फाइलम जिसका नाम है आपका मलस्का। मलस्का के बारे में बात करते हैं तो मलस्का जो कि जो स्टडी ऑफ मलस्का है उसको आप क्या कहते हैं, मालकोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा कि malacology is the study of Mollusca. The animals belonging to the phylum Mollusca have soft bodies, triploblastic and bilateral, bilaterally symmetrical and coelomate with organ system level of organization, ठीक है। ये इसके बेसिक, बेसिक फीचर्स हो गए। The the, their body has a cavity and divided into head, vascular mass and muscle, muscular foot and mantle, ठीक है। तो ये आपके जो इसका बॉडी जो है वो डिवाइडेड होता है आपका, ठीक है, हेड में, विसरल मास के अंदर, मस्कुलर फुट में और मेंटल में, ये चार में आपका जो है आपका जो बॉडी पार्ट है वो डिवाइड होता है, ठीक है। अगर आप हेड की बात करते हैं तो head contains tentacles and compound है, जो उसके सर में आपको आई मतलब कंपाउंड आई देखने को मिलेगा और टेंटिकल्स देखने को मिलेंगे। The body is covered with calcareous cell, जो उनकी बॉडी है वो कैल्शियस सेल्स से जो है वो कवर होती है, ठीक है। The muscular foots helps in locomotion, यहाँ पे जो आपका मस्कुलर फुट है वो किसके लिए हेल्पफुल है, वो आपके लोकोमोशन में इनकी हेल्प करता है। They have well developed digestive system, ठीक है, इनके अंदर वेल डेवलप्ड डाइजेस्टिव सिस्टम है।
The radula is the rasping organ for the feeding, यानी कि जब खाने के लिए आपका जो ऑर्गन रेस्पॉन्सिबल है उसका नाम क्या है, रेडुला है, ठीक है। Respiration occurs through general body surface, gill और पल्मोनरी सैक। तो इसके अंदर जो है आपका रेस्पिरेशन जो होता है वो गिल से हो सकता है, बॉडी सरफेस से हो सकता है और पल्मोनरी सैक से हो सकता है। The blood circulates through the open circulatory, इसमें भी आपका ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलता है। और इसमें पेयर ऑफ मेटानेफ्रीडिया जो होता है वो प्रेजेंट है मोलस्का के अंदर, आपके मेटानेफ्रीडिया प्रेजेंट होते हैं for the process of excretion. The nervous system consist of number of paired ganglia and nerves, ठीक है। तो अगर आप नर्वस सिस्टम की बात करें तो इसके अंदर गैंग्लिया जो होता है वो प्रेजेंट होता है फॉर नर्वस सिस्टम, ये चीज ध्यान में रखिएगा। The tentacle eyes and the osphradium and statocyst are the sensory organs. तो यहाँ पे जो आपका टेंटिकल्स है, आईज है, ओफ्रन, ऑस्परेडियम है, स्टेटोसिस्ट है, ये सारे आपके सेंसरी ऑर्गन्स हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में क्या है आपका काइटन, क्रिप्टोकाइटन, ऊनियो एक्सेट्रा, ठीक है। मोलस्का के अंदर ही आपका जो है ऑक्टोपस भी आता है, ठीक है। यहाँ देखिए जो मैंने आपको कहा था कैलकेरियस सेल, ठीक है, ये रहा, और इसके अंदर इसकी बॉडी स्ट्रक्चर जो होता है वो प्रेजेंट होती है, ठीक है। और अगर आप हेड की बात करते हैं, देखिए ये हेड है, ठीक है, हेड में आपका कंपाउंड आई प्रेजेंट है और बाकी आपके टेंटिकल्स बाहर जो है वो निकले हुए हैं। ये आपका हेल्प क्या करते हैं, आपका ग्रास्पिंग में हेल्प करते हैं और ईटिंग हैबिट, लोकोमोशन, इन सब चीज़ों में आपका हेल्प कर रहे होते हैं, ठीक है। कुरिंदर, आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी जैसे ही आपके, अ, AG-3 की एग्जाम डेट अभी रिलीज नहीं हुई है ऑफिशियल, आपको बताई जाएगी, ठीक है। मे बी नियर अबाउट जनवरी में आपका एग्जाम कंडक्ट हो सकता है। अभी मैनेजर पोस्ट के लिए आपका एग्जाम डेट रिलीज हो गई है, हाँ, और बाकी AG-3 पोस्ट के लिए, आपके टेक्निकल पोस्ट के लिए आपका एग्जाम डेट जो होगा जब रिलीज होगा तो आपको अपडेट किया जाएगा, ठीक है। अकाइनोडर्मेटा की बात करते हैं तो अकाइनोडर्मेटा जो आपके, अ, फाइलम है उसमें क्या, they are star appear, they have star like appearance, जितने भी ऑर्गेनिज्म इसमें फॉल करते हैं उसमें जो है आपका स्टार लाइक अपीयरेंस जो होती है वो प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट, अ, आपके जो जनरल और टेक्निकल की जो कट ऑफ है वो सेम या डिफरेंट डिफरेंट रहने वाली है, आपकी जो कट ऑफ होगी वो।
क्योंकि आगे चल के जो आपका फेज टू होगा उसमें कहीं ना कहीं आप दूसरे एग्जाम्स दे रहे होंगे ना, तो जो कट ऑफ होगी वो वेरी करेगी। और अगर इसमें कोई और, और अपडेट आती है वो आपको हम बताएंगे, ठीक है Sonu. But generally I think कि वो डिफरेंट ही होनी चाहिए आपकी, अभी तक जहां तक मुझे लगता है, ठीक है। The organisms are spiny skinned, exhibit organ system level of organization. Most members have circulatory system as well as the digestive system, ठीक है। तो जो आपके ऑर्गेनिजम्स हैं उसमें organ system level of body organization है। Most members have circulatory system as well as और डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी कि इसके अंदर जो आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है वो भी प्रेजेंट है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो भी प्रेजेंट है। The body is triploblastic and have coelomic cavity. The exoskeleton is made up of calcium carbonate, यानी कि जो इनका बाहर का एक्सोस्केलेटन है वो आपका कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ है। इनके अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम वो प्रेजेंट है वो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट है। And they respire through gills and cloacal respiration, ठीक है, क्लोकल रेस्पिरेटरी के थ्रू ये जो है रेस्पायर कर रहे हैं, ठीक है। They have simple radial nervous system and the excretory system are absent. इसके अंदर आपको कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता है। The body is unsegmented with no distinct head, यानी कि इनके अंदर जो बॉडी होती है वो अनसेगमेंटेड, यानी कि उनके अंदर डिफरेंट आपका फ्रैक्शंस देखने को नहीं मिलेगा। The mouth is present on the ventral side with anus on the dorsal side and the feet tubes aid for locomotion. जो आपका माउथ जो है वो वेंट्रल साइड में प्रेजेंट होता है, एनस जो है वो डोर्सल साइड में प्रेजेंट होता है, पीछे की तरफ जो होता है वो आपका एनस जो होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। और आपका जो फीट है यानी कि ट्यूब फीट्स है वो इनके मूवमेंट के लिए हेल्पफुल होते हैं। They reproduce sexually through gametic fusion and asexually through regeneration, ठीक है। तो अगर ये सेक्सुअली आपके जो रिप्रोड्यूस, ये इनके अंदर दोनों आपके रिप्रोडक्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो सेक्सुअली ये लोग गैमेटिक फ्यूजन से रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं और एसेक्सुअली अगर बात करें तो ये रीजनरेशन के थ्रू रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, ठीक है, जो आपका फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इसके अंदर देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल क्या है? एस्टेरिया, जोरोस्टर, ओफिडर्मा, एम्फ्यूरिया, ठीक है। तो ये सारे जो है आपके एकाइनोडर्मेटा, जितने भी स्टार शेप ऑफ ऑर्गेनिजम्स है वो सारे आपके एकाइनोडर्मेटा के अंदर आते हैं। यहाँ देखिए इनके जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो स्टार शेप स्ट्रक्चर आपको इनका देखने को मिलेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कॉर्डेटा की बात करते हैं, ठीक है। अब तक तो सारे इनवर्टिब्रेट्स आपके कंप्लीट हो गए हैं। अब आपके वर्टिब्रेटा के अंदर अब आप कॉर्डेटा जो आपका फाइलम है उसकी बात करते हैं। कॉर्डेटा के अंदर आप जो का सब फाइलम वो है आपका वर्टिब्रेटा, ठीक है। तो एक तो आपका एक सेक्शन खत्म हो गया, दूसरे सेक्शन में स्विच करते हैं।
Chordata belongs to the animal kingdom Animalia and includes all vertebrates, ठीक है। जो आपके कॉर्डेटा होते हैं उसमें जो आपका आता है सारे वर्टिब्रेट्स आते हैं, ठीक है, इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स। अब तक जो हमने पढ़ा वो सारे इनवर्टिब्रेट्स थे, अब अब जो हम पढ़ेंगे वो सारे वर्टिब्रेट्स को पढ़ेंगे। एनिमल्स विथ द बैकबोन, ठीक है, जिनके अंदर बैकबोन प्रेजेंट होती है। कुछ फीचर्स आपके यहाँ पे बताए जा रहे हैं जो आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये बेसिक फीचर है जहाँ से आपके क्वेश्चन अराइज होते हैं। नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड क्या होता है? It is a longitudinal cartilaginous rod running between the nerve, nerve cord and the digestive tract, act as a support for nerve cord and is replaced by the vertebral column after the embryonic stage in vertebrates. जो आपकी बैकबोन होती है ना, बैकबोन, उसको ही आप नोटोकॉर्ड कहते हैं। एक कैविटी जो होती है वो आपकी कार्टिलेजिनस रॉड जो होता है जो आपके बॉडी में रन कर रहा होता है, ठीक है। और ये जो है आगे चल के जो है आपका वर्टिब्रल कॉलम से रिप्लेस, जब आप एक एम्ब्रियोनिक स्टेज में होते हैं तो आपके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। जब आप जैसे जैसे आपकी बॉडी डेवलप होती है तो वो जो आपका नोटोकॉर्ड है वो आपका जो है वर्टिब्रल कॉलम के अंदर जो है वो, जो है डेवलप हो जाता है। अब डॉर्सल नर्व कॉर्ड की बात करते हैं। It is a bundle of nerves running along the back and splits into the brain and the spinal cord. The hollow and it is hollow and dorsal to notochord, ठीक है। तो जो आपका डॉर्सल नर्व कॉर्ड है, बहुत सारे आपके नर्वस सिस्टम जो आपके बॉडी में पीछे आपके बैकबोन में रन कर रहे हैं और आपके माइंड में आपके ब्रेन में जाके स्प्लिट ऑफ होते हैं, वो सब होते हैं आपके डॉर्सल नर्व कॉर्ड, ठीक है। अब आप कहते हैं, अब नेक्स्ट आपके क्या है, फेरेंजियल स्लिट्स क्या होते हैं। फेरेंजियल स्लिट्स क्या है आपके, they are the opening that allows the entry of water through the mouth without entering the digestive system, ठीक है। तो ये जो आपकी आ, आ, कुछ ओपनिंग्स होती है जो आपके एंट्री वाटर की एंट्री आपके आ, अंदर करती है without entering the digestive system, ये आपके फेरेंजियल स्लिट्स होते हैं। They connect mouth and throat, आपके जो माउथ और थ्रोट है उसके अंदर आपका फेरेंजियल स्लिट आपके प्रेजेंट होगी, ठीक है। All chordates have this opening in lateral side of the pharynx at same at some stage of their life, ठीक है। तो जो आपके कॉर्डेट्स होते हैं उसके अंदर आपको जो फेरिंग्स जो होता है वो प्रेजेंट होता है। पोस्ट एनल टेल, ठीक है, जो पोस्ट एनल टेल है, it is an extension of the body to the anus. In chordates the tail is composed of skeletal muscles which helps for locomotion like fish, like fish like species and absent most of the adult chordates. तो जो आपके पोस्ट एनल टेल्स होते हैं वो आपके कुछ आपके ऑर्गेनिजम्स के अंदर आपके प्रेजेंट होते हैं जो आपके मूवमेंट के लिए आपके जैसे फिशेस के पीछे आपने टेल्स देखे होंगे, ठीक है। लेकिन वो आगे हायर कॉर्डेट्स जैसे कि एनिमल्स के अंदर आपको वो आपको जैसे हम लोग ह्यूमंस में आपको वो टेल जो है पोस्ट एनल टेल जो है वो आपको जो है एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। तो ये कुछ यूरोकॉर्डेटा, दूसरा सिफेलोकॉर्डेटा एंड तीसरा वर्टिब्रेटा।
यूरोकॉर्डेटा को आप ट्यूनिकेट्स कहते हैं, सिफेलोकॉर्डेटा को आप लैंसलेट्स कहते हैं और वर्टिब्रेटा को आप वर्टिब्रेटीज कहते हैं, यानी इनके वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होता है। अब यूरोकॉर्डेटा क्या होता है वो जान लेते हैं। They are they the adult are fixed to the substratum. इसके अंदर क्या होता है कि जो आपके एडल्ट होते हैं वो एक सबस्ट्रेटम, सबस्ट्रेटम से जो एक सबस्ट्रेटम एक सरफेस से जो अटैच रहते हैं, ठीक है। They are also known as tunicates because the body of the adult enclosed with tunics made up of cellulose like substance known as tunicin. यानी कि जो आपका, इसको आप ट्यूनिकेट्स कहते हैं क्योंकि इनकी बॉडी पे जो एडल्ट बॉडी है उसमें आपको ट्यूनिक्स प्रेजेंट होते हैं जो कि ट्यूनिसिन से जो एक सेलुलोज जिसका नाम है ट्यूनिसिन उससे बना हुआ होता है। Notochord means notochord can be seen only in the larval stage and disappears in adult. ठीक है, जो आपका नोटोकॉर्ड है वो आपको इनके लार्वल स्टेज में देखने को मिलेगा और जैसे लार्वल स्टेज से ये एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं तो उसमें आपको जो है नोटोकॉर्ड इनको इनके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। The nerve cord present in larva is replaced by the dorsal ganglia in adults, ठीक है। The larva can move and undergoes in metamorphosis. Metamorphosis जो प्रोसेस होता है उसमें क्या होता है कि आपका एग होता है उसका वो प्यूपा में फॉर्म होता है, फिर उसके बाद लार्वा में फॉर्म होता है, then it forms to adult, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एस्कीडिया, स्कैल्पा, डोलियोलम, ये सारे इसके यूरोकॉर्डेटा के एग्जाम्पल्स हैं। अगर हम सिफेलोकॉर्डेटा की बात करते हैं तो arterium is present, motile adult and larval stage is present, tail is present, present throughout the life, they shows progressive metamorphosis. The notochord is found throughout. पहले उसमें क्या था कि नोटोकॉर्ड जो है आपके एडल्ट स्टेज में फाउंड नहीं होता, बट यहाँ पे आपका जो नोटोकॉर्ड है वो आपके एडल्ट स्टेज में जो है आपको वो भी पूरा पूरा लाइफ टाइम आपको नोटोकॉर्ड जो है वो प्रेजेंट रहता है। Numerous well developed pharyngeal gill slits are present, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये वाला पॉइंट भी याद रखिएगा। Lenticels process the notochord and the nerve cord throughout their life. However, they lack brain and the bony vertebral columns. ठीक है, तो इसके अंदर जो है आपका लाइक like आपका ब्रांकियोस्टोमा जो एक आ, आपके एक स्पीशीज है ब्रांकियोस्टोमा, उसके अंदर आपका ब्रेन या फिर वर्टिब्रल कॉलम तो आपका प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन जो आपका लेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जिसके जो आपको सेंस के लिए आपकी हेल्प कर रहे होते हैं, ठीक है। वर्टिब्रेटा की बात करते हैं, these are the advance chordates and have the cranium, cranium around the brain, यानी कि इनके पास वेल डिफाइंड ब्रेन है, एडवांस कॉर्डेट्स है ये। The notochord is replaced by vertebral columns in adult, ठीक है, जो आपका नोटोकॉर्ड है वो जब एडल्ट में फॉर्म होता है तो वो वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है। This is why it is said as all vertebrates are chordates.
But all chordates are not vertebrates. ठीक है, तो जितने भी वर्टिब्रेटाज हैं वो कॉर्डेटा है, लेकिन सारे कॉर्डेटा जो है वो आपके वर्टिब्रेटा नहीं हो सकते, क्योंकि सब में सारे जो आपके कॉर्डेट्स हैं उसके अंदर आपको वर्टिब्रल कॉलम्स देखने को नहीं मिलती है। ठीक है, they consist of three types of muscles, striped, unstriped, cardiac with well developed coelom. ठीक है, आपके जो, अ, मसल्स हैं वो वेल डेवलप्ड मसल सिस्टम आपके अंदर इसके अंदर देखने को मिलेगा, striped muscle, unstriped muscle, cardiac muscles, ये सारे। Alimentary canal is complete and have heart of three और फोर चैम्बर, यानी कि आपको जो हार्ट है three chamber, four chamber heart इसको इसमें देखने को मिलेगा। एलिमेंट्री कैनाल यानी कि आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो कंप्लीट होगी। Well developed respiratory system and excretory system, और ये आपको देखने को। इंडोक्राइन ग्लैंड्स आर प्रेजेंट, ये सारे फीचर्स हैं आपके वर्टिब्रेटा के। ठीक है, ये रहा आपके सब फाइलम वर्टिब्रेटा। ठीक है, आपके वेरियस वर्टिब्रेट्स यहाँ पे आपको दिखाए गए हैं। आगे इन सबको अच्छे से हर एक क्लास को आपको अच्छे से समझाया जाएगा। ठीक है, sub phylum Vertebrata is divided under two section. आपका जो सब फाइलम वर्टिब्रेटा है वो दो सेक्शन में आपका डिवाइड किया है, अगेंथा और ग्नाथोस्टोमाटा। ठीक है, ग्नाथोस्टोमाटा और एग्नाथा के अंदर आपका जो है वो वर्टिब्रेटा को डिवाइड किया गया है। It is a infraphylum of jawless fish in the phylum Chordata. The subphylum Vertebrata consist of both cyclostome and jaws are absent, paired fins are generally, uh, absent. ठीक है, they are early species have bony scales and plates in their skin, but these are not, not present in living species. ठीक है, तो जो आपका एग्नाथा स्पीशीज था उसमें आपको जॉलेस फिशेस के बारे में है कि जॉलेस फिशेस के की स्टडी जो है वो उसके अंदर आपने करी थी। ठीक है, और इस ये जो है वो आपके अभी आपके एग्जिस्टेंस में नहीं है। अर्ली स्पीशीज है बोनी स्केल्स, ठीक है, this are not present in living species. तो ये आपके लिविंग स्पीशीज के अंदर जो आपका स्पीशीज में हैवी बोन स्केल्स जो है वो अभी प्रेजेंट नहीं है। In most of the case skeleton is cartilaginous, यानी जो आपका स्केलेटल सिस्टम है वो कार्टिलेजिनस है। The embryonic notochord persist in the adults, जो आपके एम्ब्रायोनिक नोटोकॉर्ड है वो आपके एडल्ट्स में प्रेजेंट है। Seven and more pair gills pouches are present. ठीक है, तो आपके अंदर ये सारे फीचर्स आपको एग्नेथा के अंदर। अब साइक्लोस्टोमाटा की बात करते हैं तो जो Cyclostomata are the modified and degenerated offshoots of primitive vertebrate stocks, due to their circular mouth they are named as Cyclostomata. ठीक है, जो साइक्लोस्टोमाटा होता है उसका जो माउथ होता है वो सर्कुलर शेप में होता है, इसलिए आपने उसको ये नाम दिया है। They are parasitic, usually feeding on fish in their adult stage. ठीक है, वो फिश पे फीड करते हैं अपने एडल्ट स्टेज में। Morphological they are resembles as eel, eel के जैसा वो दिखते हैं। ठीक है, known and they are known to be living, they are known to be the only living vertebrate without the true jaws. ये ओनली लिविंग बींग्स है वर्टिब्रेटा के अंदर जिनके पास ट्रू जॉस नहीं है।
Cyclostomata includes hagfish and lampreys. अब हम बात करते हैं ग्नाथोस्टोमेटा के अंदर, ठीक है। अब ग्नाथोस्टोमेटा के अंदर हम बात करते हैं, ठीक है। अब तो अग्नाथा का बात कर लिया था हमने, अब इसके अंदर Gnathostomata is the group of vertebrata with jaws, उसमें जॉ प्रेजेंट नहीं थी, अब इसमें जॉ प्रेजेंट है। This group traditionally as a super class including the familiar class of fish, birds, mammals, reptiles and amphibians, ठीक है। ये सारे जो हैं आपके इस फाइलम में, इस सब फाइलम में आपके आ, लाई करते हैं। अब हम सबसे पहले बात करते हैं फिशेस के बारे में, यानी पाइसेस के बारे में। तो इस्थियोलॉजी जो होता है, इस्थियोलॉजी ये जो आपके स्टडी ऑफ फिशेस होती है, ठीक है। तो फिशेस क्या है? एक्वेटिक वर्टिब्रेट इधर फ्रेश वाटर और मराइन, हर्बिवोरस और कार्निवोरस, क्लोड वेरस, क्लोड ब्लडेड, ओविपेरस और ओविविपेरस, ठीक है। ये सारे फीचर्स जो है आपके फिशेस के हैं वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। कोल्ड ब्लडेड होती है आपके fishes. And exoskeleton of dermal scale, denticles और bony plates cover the whole body surface which is striking striking characteristic of Pisces. तो ये सारे जो आपके इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक हैं, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है आपके पाइसेस के अंदर, ठीक है। अब पाइसेस को भी दो क्लास कैटेगरी में आपको क्लासीफाई किया गया है। Placodermi, placodermi this it contains fishes that are no longer alive, यानी कि जो पैल्कोडर्मी के अंदर जो फिशेस हैं वो अब एग्जिस्ट नहीं करती हैं। All of them armoured space, bony plates and shield serve as their exoskeleton. उनका एक्सोस्केलेटन, क्योंकि जो बोनी प्लेट्स थी, शील्ड थी, वो एज अ उनका एक्सोस्केलेटन जो है वो सर्व कर रही थी। बोथ्रियोप्लेसिस एंड द क्लाइमेट्रस, ये जो है आपके एग्जाम्पल है किसके, पैल्कोडर्मी के, और ये दोनों जो है अब एग्जिस्टेंस में नहीं है। आपको क्लाटिमस जो स्पीशीज है वो आपको अब नहीं देखने को मिलती है, ठीक है। अब अगला हम बात करते हैं फिशेस के बारे में। तो पहला क्या है आपका कॉन्ड्रेक्थिस। कॉन्ड्रेक्थिस का के बारे में हम पढ़ते हैं तो इसमें क्या है, the fishes are only found in sea, ये आपके सी में मिलते हैं। Placoid scale make up their exoskeleton, ठीक है। एम्पीस्टिलिक और होलोस्टिलिक जॉ सस्पेंशन इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। They are five to seven pairs of gill present, they have इनकी five to seven pair gills जो है आपके अंदर, इसके अंदर, क्योंकि फिशेस जो है वो रेस्पायर किससे कर रही हैं, जो फिशेस जो है वो रेस्पिरेशन कैसे करती हैं, थ्रू गिल्स। तो इसमें आपको पाँच से सात पेयर ऑफ गिल्स जो है वो आपके प्रेजेंट होते हैं। The external gills holes are distinct from the internal gills opening, open operculum does not cover them, ठीक है। इसमें जो आपके इस स्पीशीज के अंदर आपका ओपरकुलम जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। तो आपका स्कोलेडियन और प्रिट्रिस जो है ये इसके एग्जाम्पल हो गए। अगर अब दूसरा हम बात करते हैं ऑस्टिस्थिस के बारे में, ठीक है। ऑस्टिस्थिस का में आप क्या पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। This fish can be found in sea, fresh water और ब्रैकिश वाटर, ये सारे सभी टाइप के वाटर में आपके प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। The exoskeleton is made of of cycloid, ctenoid और गेनॉइड स्केल्स। आपके जो एक्सोस्केलेटन यानी आप जिस फिशेस की जो बाहरी लेयर देख रहे होंगे तो उनके ऊपर आपको वेरियस स्केल्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो वो साइक्लॉइड हो सकते हैं, टिनॉइड हो सकते हैं, गेनॉइड हो सकते हैं, ये सारी जो स्केल्स होते हैं वो आपके इसके अंदर प्रेजेंट होती हैं। और इसके अंदर, इसमें तो ओपरकुलम प्रेजेंट नहीं था, लेकिन इसके अंदर ओपरकुलम जो गिल्स होती हैं वो ओपरकुलम से जो है कवर्ड रहती हैं और गिल्स से जो है आपका रेस्पिरेशन हो रहा है, ऑस्मो रेगुलेशन वगैरह हो रहा होता है, ठीक है। तो वेरियस जितने भी फिशेस आप स्टडी कर रहे होते हैं, वेरियस फिशेस जैसे सैल्मोन, लिबियो रोहिता और बहुत सारे जो फिशेस के स्पीशीज होती हैं वो सारी आपकी इसी कैटेगरी के अंदर लाई करती हैं, ठीक है। अगला, अगला आपका जो क्लास है, ये सारी क्लास आप किसके अंदर पढ़ रहे हैं? कॉर्डेटा के। कॉर्डेटा पढ़ा आपने, कॉर्डेटा के अंदर वर्टिब्रेटा पढ़ा और वर्टिब्रेटा के अंदर आपने पहला फिशेस पढ़ लिया। अगला आपका क्या है? एम्फीबिया है, ठीक है। The organism falls under the chordate phylum of the kingdom Animalia. These are multicellular vertebrates that lives both on land and water. इसलिए इनको एम्फीबियंस कहा जाता है क्योंकि ये अर्थ, वाटर पे और जो लैंड है दोनों जगह पे वो जो है सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। Their body is divided into head and trunk. इनकी बॉडी जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होती है। जैसे आपने देखा इंसेक्ट्स की बॉडी तीन पार्ट्स में डिवाइड होती थी, जैसे head, thorax and abdomen, but ये जो है आपकी दो पार्ट्स में डिवाइड होती है, हेड एंड ट्रंक के अंदर। The tail may be present और मे बी एब्सेंट, ठीक है। तो आपका जो टेल वो प्रेजेंट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। The skin is smooth and rough without scale, ठीक है। जो आपकी स्किन होती है वो बिल्कुल स्मूथ होती है, उसमें कोई स्केल्स, जैसे फिशेस में आपको स्केल्स देखने को मिल रहे थे वह स्केल्स इसमें नहीं मिलेंगे। But with the gland that makes them moist, ठीक है। आपके अंदर जो आपके स्वेट, जैसे हमारे अंदर स्वेट ग्लैंड्स हैं जो उसके बॉडी को मॉइस्ट कर रहे हैं, स्केल्स नहीं होते बट आपके कुछ ग्लैंड्स होते हैं जो उसको मॉइस्ट रखने में हेल्प करते हैं। They have two pairs of limb for locomotion, उनके पास दो पेयर ऑफ लिम्ब होते हैं उनके लोकोमोशन के लिए। They respire through lungs and skin, वो लंग से या फिर स्किन से अपना रेस्पिरेशन कर रहे हैं। Gills might be present externally in some adults, कुछ एडल्ट्स इंटरनल होता है, बाकी सब में जो है आपका फर्टिलाइजेशन जो है वो एक्सटर्नल होता है। दो सेक्सेस आपके प्रेजेंट है, मेल फीमेल दो सेक्सेस आपके प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Development is indirect with metamorphism, यानी कि यानी कि मेटामॉर्फिज्म के, के मेटामॉर्फोसिस जो होता है वो इसके अंदर प्रेजेंट होता है। आपका जो वेरियस स्टेजेस आपके इसके डेवलप एडल्ट फॉर्म होने से पहले आपको वेरियस जो आपके डेवलपमेंटल स्टेज आपको देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल में आपको देखने को मिलेगा टोड, फ्रॉग, सैलामेंडर्स, ये सारे एग्जाम्पल्स किसके हैं? एम्फीबियंस के हैं, ठीक है।
अगली बात हम करते हैं रेप्टिलिया की, ठीक है, रेप्टाइल्स की बात करते हैं। तो रेप्टिलिया की जब हम बात कर रहे हैं तो इसमें आप देखेंगे Reptilia are the creeping and burrowing terrestrial animals with scales on their body. तो रेप्टिलिया जो होते हैं वो आपके क्रीपिंग और बरोइंग, यानी कि जो आपके वो एनिमल्स जो कि क्रीपिंग और बरोइंग हैबिट्स को शो करते हैं, टेरेस्ट्रियल एनिमल, ये आपके वाटर में नहीं, सिर्फ टेरेस्ट्रियल लैंड में आपको अवेलेबल मिलेंगे। With scales on their body, they are cold blooded animals, ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, found in most of the warmer region of the world, ठीक है। The their skin is dry and rough without any gland. इनकी जो स्किन होती है वो ड्राई रफ होती है। जैसा कि आपको मैंने पहले बताया था कि जो आपके एम्फीबियंस हैं उसके अंदर आपको कुछ ग्लैंड्स ऐसे प्रेजेंट थे जो कि उसके स्किन को आपको मॉइस्ट बना रहे थे, लेकिन इनकी जो स्किन होती है वो ड्राई और रफ होती है और इसके पास कोई भी उनके मॉइस्ट, उनके स्किन को मॉइस्ट करने का ग्लैंड आपका अवेलेबल नहीं होता है, ठीक है। Few of these shed their scales on their skin और स्किन कास्ट। कुछ लोग, कुछ रेप्टाइल्स होते हैं वो जो होता है वो अपने स्किन को जो है वो जो, जो अपने स्किन की लेयर होती है उसको जो है रिमूव करते हैं, यानी स्किन कास्ट जो होता है वो रिमूव कर रहे होते हैं, ठीक है। अगर आप स्नेक्स को अगर आप जानते हो, स्नेक्स में आपने देखा होगा कि वो अपना स्किन का एक लेयर जो वो रिमूव कर देता है, ठीक है, आगे चल के। The respiration takes place with the help of lungs. तो यहाँ पे जो रेस्पिरेशन है वो आपका लंग्स के थ्रू होता है। The skull is मोनोकॉन्ड्रक्टाइल, ठीक है, जो आपका लंग, जो आपका स्कल है वो आपका मोनोकॉन्ड्रिलिक है। लिम्स में भी और मे नॉट बी प्रेजेंट, यानी कि इसके अंदर लिम्स जो है आपके प्रेजेंट हो भी सकती है, नहीं भी प्रेजेंट हो सकती है। If they have limbs they have two pairs of pentadactyl limbs, ठीक है। पेंटाडेक्टाइल लिम्स का मतलब कि उसके अंदर आपको फाइव फिंगर्स या फाइव अदर ग्रास्पिंग क्लॉज जो है आपको देखने को मिले, ईच बेरिंग क्लॉज, ठीक है, आपको क्लॉज देखने को मिलेंगे। Snakes do not have limbs, यानी कि स्नेक्स, अगर आप स्नेक्स की बात करते हैं तो उसके अंदर आपको लिम्स नहीं देखने को मिलती हैं, लेकिन अगर लिजर्ड वगैरह देखें तो लिजर्ड वगैरह में लिम्स है और उनके पास क्लॉज है, ठीक है, ताकि वो कैप्चर करने के लिए, ठीक है। The heart is three chambered. However reptile के अंदर एक आपका एक्सेप्शन है, जो रेप्टाइल आपकी क्रोकोडाइल होती है, क्रोकोडाइल एक टाइप ऑफ रेप्टाइल ही है, लेकिन इसका जो हार्ट है वो फोर चैम्बर्ड होता है। रेस्ट इसके अलावा जितने भी आपके रेप्टाइल्स हैं वो थ्री चैम्बर्ड हार्ट के होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे स्नेक, टर्टल, लिजर्ड, क्रोकोडाइल्स, ये सारे आपके रेप्टाइल के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अगला क्या है आपका, अगला जो है आपका टॉपिक, जो आपका अगला क्लास है वो है आपका एव्स, यानी कि बर्ड्स की बात करी जा रही है, एवियंस या फिर birds. Aves are adapted to fly, यानी कि इनके अंदर उड़ने या फ्लाई करने की कैपेबिलिटी होती है। All the birds come in the class of Aves, सारे बर्ड्स जो होते हैं वो एवियन क्लास के अंदर आते हैं। They show courtship Parental care, nest building and territorial behaviour. तो ये सारे जो आपका पेरेंटल बिहेवियर यानी कि वो अपना नेस्ट बनाते हैं, उसमें अपने एग्स को जो है वो केयर करते हैं, अपने बर्ड्स को जो है वो फीड कर रहे होते हैं अपने बच्चों को, ये सारे आपको पेरेंटल केयर जो है आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। तो जो बर्ड्स होती है वो आपके वार्म ब्लडेड होती है, ठीक है। फोर लिम्स जो होती है वो मॉडिफाई हो जाती है विंग्स के अंदर, यानी कि रेप्टाइल्स के अंदर जो लिम्स थी वो उनके मूवमेंट या उनके आ, क्या बोलते हैं अपने फूड को कैप्चर करने के लिए हेल्प करता था, लेकिन यहाँ पे जो आपका फोर लिम्ब है वो विंग्स में मॉडिफाई हो जाए जो कि हेल्प करेगा आगे उनको फ्लाई करने में। They have they have well developed flight muscles that help during the flight, यानी कि उनके अंदर जो कुछ मसल्स जो है डेवलप हुई है जो कि हेल्प करती है उनको फ्लाई करने में, एक लंबी दूरी वो लोग फ्लाई कर लेते हैं, ठीक है। उसके लिए the exoskeleton is bony with hollow bones filled with air cavities. अब ये जो चीज़ होती है, जो ये वो बोन्स इसके जो बर्ड्स के अंदर प्रेजेंट जो बोन्स प्रेजेंट होती है वो हॉलो होती है, यानी अंदर से खोखली होती है, जिससे क्या होता है कि जो बर्ड्स होती है वो लाइट वेट होती है और वो उड़ने में उनको हेल्प करता है, ठीक है। उनके जो बोन कैविटी होती है वो होलो होती है, उसके अंदर एयर प्रेजेंट होता है, यानी वो खाली गैप होता है, नोन एज न्यूमेटिक बोन्स। इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, न्यूमेटिक बोन्स कहते हैं। अगर क्वेश्चन पूछे कि pneumatic bones are found in, तो straight away answer will be birds या एवियंस, ठीक है। The spindle shape body minimise resistance to the wind, ठीक है। जो आपके स्पिंडल शेप बॉडी होती है वो रेजिस्टेंस, यानी कि जो उनका स्ट्रक्चर बना हुआ बिल्कुल ऐसा स्ट्रक्चर बना हुआ होता है, ठीक है। वो क्या करता है कि जब आपके विंड होती है उसमें आपका विंड का इफेक्ट आपके बॉडी पे ना हो और आप अच्छी तरह से उड़ सके, इसके लिए हेल्प करता है। Alimentary canal has a crop and gizzard, ठीक है। आपका जो एलिमेंट्री यानी डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो आपका उसके अंदर आपका गिजर्ड प्रेजेंट है। द कॉर्प, जो कॉर्प प्रेजेंट है, help in softening the food, food को सॉफ्ट करने में हेल्प करता है, और जो गिजर्ड है वो हेल्प करता है उस फूड को क्रश करने में, और आगे चल के जो होता है इसका डाइजेशन वो कर लेते हैं, ठीक है। अगला हमारा क्या है, अगला जो हमारा नेक्स्ट आपका सबसे बड़ा फाइलम जिसके अंदर हम लाई करते हैं, मोस्ट ऑफ द एनिमल्स आपके लाई कर रहे हैं, हाईली मॉडिफाइड एनिमल्स जो होते हैं वो लाई कर रहे हैं, वो है आपका मैमेलिया, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैमेलिया, अगर मैमेलिया का कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसमें आप क्या देखेंगे कि mammals are warm blooded animals who give birth to their younger ones, ठीक है। यानी कि मैमल्स जैसे ह्यूमंस, ये आपके वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं जो कि अपना जो बेबी है उसको रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। They are most dominant form of animals found in almost all type of habitat, यानी कि ये जो आपके most dominant form of animals हैं जो कि सभी टाइप के हैबिटेट में आपके आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि एनिमल्स जो होते हैं वो ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा बहुत ही वैरायटी ऑफ हैबिटेट्स में अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक है। दे हैव मैमरी ग्लैंड, इसलिए इनको मैमल्स कहा जाता है क्योंकि इनके पास एक मैमरी ग्लैंड है।
ठीक है। जब ये अपने बच्चों को प्रोड-, जब ये बच्चे रिप्रोड्यूस करते हैं तो उन बच्चों को फीडिंग के लिए, उन बच्चों को खाना प्रोवाइड करने के लिए they produce milk to feed their younger ones, यानी कि वो अपने बच्चों को जो है वो, अ, उनके बॉडी में एक मैमरी ग्लैंड होता है जो कि हेल्प करता है for the secretion of milk, जो कि आगे चल के फीड करता है उनके यंगर वंस को, ठीक है। Their skin possesses oil gland, उनके स्किन के अंदर ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ठीक है, इसको आप सिबेशियस ग्लैंड भी कहते हैं। एंड स्वेट ग्लैंड जो है आपका सुडोरिफेरस ग्लैंड, ठीक है। तो आपके जो स्किन है यानी कि मैमल्स की स्किन में आपको दो टाइप का, दो टाइप ऑफ ग्लैंड्स आपको देखने को मिलेंगे। एक है आपका ऑयल ग्लैंड जिसको आप सेबेशियस ग्लैंड कहते हैं, और दूसरा है आपका स्वेट ग्लैंड, ठीक है। ये दोनों का, इन दोनों का मेजर काम क्या है कि आपके बॉडी को, जो ह्यूमन बॉडी है या फिर जो आपके मैमेलियन बॉडी है उसको जो है ये मॉइस्ट रख सकते हैं, ठीक है। The fur of the hair throughout the body which help animal adapt to their environment, यानी कि जो आपके बॉडी, जो मैमेलियन बॉडी है उसके ऊपर क्या आप देखेंगे, उसके ऊपर आप ये देख रहे होंगे कि उसमें आपको स्मॉल हेयर्स आपको देखने को मिलेंगे, आपको हेयर्स प्रेजेंट होते हैं। ये हेयर्स किस लिए आपको प्रेजेंट होते हैं, जो आपके एनवायरनमेंट में अपने आप को अडेप्ट करने के लिए। बहुत सारे एनिमल्स को देखा जाए, हम ह्यूमंस हैं, हम तो भाई कपड़े पहन लेते हैं, बट एनिमल्स जैसे कि आपके एलिफेंट हो गए, टाइगर हो गए, उनके बॉडी पे आपको फर देखने को मिलता है ताकि वो आपके बॉडी को जो है वो सारे एनवायरनमेंट में अडेप्ट कर सके। They are heterodonts, they possess different types of teeth. Dont का मतलब होता है टीथ और हेटेरोडॉन्ट्स का मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ्स आपको प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। जैसे जैसे आपके एनिमल्स की डेवलपमेंट होती है, जैसे अगर कुछ एनिमल्स जो होते हैं वो आपके प्लांट्स पे जो है फीड कर रहे होते हैं, उनका जो आपका डेंटल स्ट्रक्चर होगा वो डिफरेंट होगा। जैसे आपके टाइगर, वो लोग का क्या, वो लोग को, वो लोग कार्निवोरस होते हैं, ठीक है, तो उन लोग को फीडिंग करना है, वो लोग एनिमल्स को उनको खाना है, तो उनके जो टाइप ऑफ टीथ्स होंगे वो डिफरेंट होंगे। Mammals also possess, possess cervical vertebrae, यानी कि उनका वर्टिब्रल कॉलम है वो सर्वाइकल वर्टिब्री उसके अंदर प्रेजेंट होता है। मैमल्स के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट प्रेजेंट होते हैं। The sinus venous and the renal portal system are absent, ठीक है, जो आपका साइनस वेनस है, आपका रीनल पोर्टल सिस्टम है, ये आपका मैमल्स में प्रेजेंट नहीं होता है। Mammals can produce young ones, they are known as viviparous, यानी कि जब मैमल्स जो होते हैं वो आपके यंग वंस प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, ठीक है, इसलिए उनको क्या कहते हैं आप, विविपेरस कहते हैं, यानी कि वो अपने न्यू जनरेशन को बर्थ देते हैं, वो होते हैं आपके विविपेरस। और अगर एग्स, जैसे कि आपके बर्ड्स होते हैं वो एग्स जनरेट करते हैं, तो वो क्या होते हैं आपके ओविपेरस। लेकिन कुछ मैमल्स, कुछ मैमल्स आपके एक्सेप्शन में, जैसे आप प्लेटिपस है, एकाइडिना है, एकिडिना है, ये दो आपके एक्सेप्शन है, क्योंकि ये लोग मैमल्स होते हुए भी जो है आपका ओविपेरस होते हैं, यानी कि एग्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ देखिए आपके क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या लिया कि वर्टिब्रेट्स है आपके वार्म ब्लडेड और कोल्ड ब्लड के अंदर आपके डिफाइन किए गए हैं। वार्म ब्लड के अंदर क्या क्या आ रहा है आपका, मैमल्स आ रहा है, बर्ड्स आ रहा है, फिशेस आ रहे हैं, ठीक है। और कोल्ड ब्लड के अंदर क्या आ रहा है, रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस आ रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल्स ये देख लीजिए, ठीक है। तो ये था आपका total classification of animal kingdom, ठीक है। हर एक क्लास को आपको क्लासिफाई किया गया है, हर एक एग्जाम्पल को ध्यान में रखिए। एग्जाम्पल और टर्म आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखने वाले हैं for examination point of view, ठीक है। तो इसको आप क्लास को एक बार फिर से वापस देखिए, हर एक पॉइंट जहाँ पे आप अटक रहे हैं वापस स्टार्टिंग वाली जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था, इसलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही मैंने आपके सारे ऑर्गन सिस्टम को ईजिली एक्सप्लेन कर दिया ताकि आगे चल के जब आप फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स पढ़ें तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएं, ठीक है। अब आपके लिए है कंप्लीट वीडियो कोर्स। अगर आप FCI AG 3 phase 1 phase 2 for technical account general and depot exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए है कंप्लीट वीडियो कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है maths, reasoning, English and GS का बैच। इसमें आपको कुछ फीचर्स प्रोवाइड किए जैसे कि live and recorded video classes आपको दी जाएंगी, क्लास नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ई बुक्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी based on the syllabus, 10 full length test series provide की जाएगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस आपको प्रोवाइड किया जाएगा just in the cost of 2000. In this minimal cost you are going to crack this examination of FCI AG3. तो अगर आप इस कोर्स में इनरोल करना चाहते हैं तो इस कोर्स में इनरोल करने की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। And here is our helpline number, you can contact on this number if you have further any inquiry और डाउट, ठीक है। अब एफसीआई मैनेजर और FCI AG 3 दोनों कंबाइंड पोस्ट के लिए आपके लिए कंबाइंड कोर्स है, एक कॉम्बो पैक है आपके लिए जो है आपका ओनली 2400 रुपीस में आपका एक कॉम्बो पैक है जिसमें आप एफसीआई मैनेजर और FCI AG 3 की प्रिपरेशन आपको कराई जाएगी। इसमें आपको प्रोवाइड किया जाएगा study material, question bank, full and test series, YouTube classes और उनकी जो नोट्स है वो आपको प्रोवाइड की जाएगी। Old question papers, old question papers आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और ऑल्सो द इंटरव्यू गाइडेंस। तो ये सारे फीचर्स आपको इस कोर्स में अवेलेबल हैं। इस कोर्स में भी आपको, इस कोर्स में अगर आपको एनरोल करना है तो इसकी लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। रेस्ट अपना सुबह सुबह अपना टाइम देने के लिए थैंक यू। और रही बात कि आपकी जितनी भी क्लासेस एफसीआई से रिलेटेड है और वेरियस एग्जाम से रिलेटेड है वो आपके चैनल पर टाइम टू टाइम आपको अपलोड की जा रही है, ठीक है। तब तक अपने प्रिपरेशन को अच्छे से करते रहे, अपना ध्यान रखिए। And thanks for watching agriculture.